हेलो बच्चों, कैसे हो? एकदम ठीक, फिट, फाइन। तो फिर आज एक नए चैप्टर के साथ मैं आपके सामने हूँ। NCERT Simplified एक ऐसी सीरीज़ है बच्चों जिस सीरीज़ में मैं आपको NCERT की हर लाइन को समझा देना चाहता हूँ ताकि किसी भी तरह का डाउट ना बचे। साथ साथ में उस लाइन को क्या कभी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है वो पॉइंट भी मैं आपको समझाना चाहता हूँ। और इसके लिए मैं काफ़ी एफर्ट कर रहा हूँ, डेली बैठता हूँ, NCERT की एक प्रीवियस ईयर ओपन करता हूँ, NCERT ओपन करता हूँ, उसको मार्क करता हूँ और जब मार्क हो जाती है तो उसकी स्लाइड प्रिपेयर करवाता हूँ और उस स्लाइड के बाद मैं आपके सामने आता हूँ। इस पूरे होमवर्क को मैं एकदम कंपाइल्ड फॉर्म में आपके सामने रख रहा हूँ। तो हमारे पास ड्यूटी क्या है? दो ड्यूटीज़ हैं। पहला, इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक देखें क्योंकि किस लाइन से क्या क्वेश्चन आ चुका है ये हमें भी नहीं पता। हमने आज तक ऐसे किया है कि चैप्टर को कंप्लीट किया है, फिर एमसीक्यूज किए हैं ना, क्या पता किसी लाइन से डायरेक्टली एमसीक्यूज आ गए हों तो वो हम साथ के साथ करने वाले हैं। फर्स्ट थिंग। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको अपनी NCERT खोल कर रखनी है साथ में, ताकि जैसे ही मैं आपको कुछ भी बताऊं तुरंत उसको मार्क करूं। मेरा नाम Anurag Tiwari है, Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर बच्चों आपको biology पढ़ा रहा हूं। मेरा नीट फॉर बिगनर्स नाम का एक बैच चल रहा है जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी पूरा का पूरा सिलेबस समझाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है बेहतरीन तरीके से। रेगुलर डीपीपीज दी जा रही हैं। तो मेरे कोर्सेज के लिंक, इस क्लास का लिंक और इससे रिलेटेड जितनी भी स्पेशल क्लास है उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इंक्लूडिंग हमारे टेलीग्राम चैनल का। बच्चों Unacademy क्योंकि आ, सिर्फ यूट्यूब पर ही नहीं पढ़ाती, अगर आपको लगता है जैसे आप मुझसे बात करना चाहते हैं, क्लास के ड्यूरेशन में कई बार क्वेश्चंस आते हैं, क्वेरीज आती हैं, आप मेरे साथ Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हैं। Unacademy का प्लस प्लेटफॉर्म एक ऐप है जहां पर आप पेड सब्सक्रिप्शन के साथ में कुछ अमाउंट ऑफ फीस पे करने के साथ में आपको इंडिया के टॉप हंड्रेड एजुकेटर्स मिलते हैं पढ़ने के लिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology आप किसी से भी पढ़ें, हर एक के स्पेशलिस्ट से पढ़ें। लाइव क्लासेस, हर तीन दिन बाद doubt sessions, testing. In fact सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगती है, आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी देख सकते हैं अपने रिवीजन के लिए, या कभी नेटवर्क वीक है, या कई बार हम बिजी हैं, किसी भी कंडीशन में आप इन चीज़ों को देख सकते हैं। अगर एक स्टेप और आगे जाना चाहते हैं तो Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है, यहाँ पर दिख रहा है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन Unacademy के प्लस के सारे फीचर्स को लेता है, साथ साथ में यूँ समझ लें उसमें अलग से आपको एक पर्सनल कोच देता है।
और इस 30 तारीख तक बच्चों, इस 30 तारीख तक आपको अनअकैडमी का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर हार्ड कॉपी भी मिल रही है। पॉसिबिलिटीज़ बहुत हैं, बस मेहनत करते हुए जाओ। कुछ बैचेस शुरू हुए हैं, इन बैचेस को आप क्विक फॉर्म में देख सकते हैं, बस इस बुधवार से ही शुरू है। तो पॉसिबिलिटीज़ आपके पास बहुत हैं इन बैचेस को ज्वाइन करने के लिए। ऑफर भी मैंने लिमिटेड बता दिया कि 30 तारीख तक आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको हार्ड कॉपी मिल रही है। एक साल या दो साल का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। कोड मेरा यूज़ कर लें एटी सर, है ना। और साथ साथ में बच्चों दो तीन चीज़ें और समझा दूं। कुछ ऑफर्स चल रहे हैं इस मंथ में। अगर आप सीबीएसई का सब्सक्रिप्शन लेते हैं neet के साथ में एक साल का, तो फ़ायदा क्या होगा आपका? डायरेक्ट आपको यूँ समझ लें कि 25% का डिस्काउंट मिल रहा है। नॉर्मली 10% का मिलता है मेरे कोड के साथ में, आपको मेरे ही कोड के साथ में 25% का डिस्काउंट मिल जाएगा। टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं सीबीएसई और neet दोनों, तो आपको 30% डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है ना। तो एक आपको वन ईयर में 25 मिल रहा है, इसमें 30 मिल रहा है, साथ में दो महीने का सब्सक्रिप्शन भी फ्री मिल रहा है और इसमें तीन महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है। पॉसिबिलिटीज़ ऐसे ही बनेंगी। अच्छी बात यह है बच्चों की तीन महीने के साथ एक महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री, बारह महीने के साथ दो महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री और ट्वेंटी फोर महीने के साथ में थ्री मंथ्स का। जब आज आप इस मंथ में ले रहे हैं तो पॉसिबिलिटीज़ आपकी डबल ट्रिपल हो रही हैं पढ़ने के लिए। एक साल या दो साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और सबसे बेहतर वही है, सबसे ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव वही है। किसी भी ऑफलाइन कोचिंग के कंपेयर में वन फोर्थ अमाउंट में आप चीज़ों को कर रहे हैं, ठीक है। तो शुरू शुरू करते हैं चीज़ों को और आगे बढ़ते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा वो Biological Classification से रिलेटेड है और ये आपका फेवरेट चैप्टर है। क्यों? इस चैप्टर को फेवरेट नहीं भी है तो बना लो। रीज़न क्या है? इस चैप्टर से बच्चों डायरेक्ट कनेक्टेड है बहुत से चैप्टर, जैसे कंप्लीट जो ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज है, microbes in human welfare twelfth class में है, या फिर सेल चैप्टर का प्रोकैरियोटिक पार्ट है, सब कुछ इस चैप्टर से कनेक्टेड है। तो ये चैप्टर कई एरियाज कनेक्ट करता है, साथ में एनिमल किंगडम, प्लांट किंगडम भी इसी चैप्टर से शुरू होकर जाते हैं। शुरू करते हैं, हर एक लाइन को पढ़ेंगे और शुरुआत से पढ़ेंगे क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हुई, कितनी चीज़ें आई, क्या क्या डिफरेंसेस हुए और कैसे चीज़ें चली। कुछ चीज़ें हाईलाइट की हैं, कुछ चीज़ें हाईलाइट आगे भी कर दूंगा। सुनना है लेकिन ध्यान से, है ना, सुनना है ध्यान से। इस बात को आपको समझना है कि एरिस्टोटल ने, है ना, शुरुआत में जब चीज़ों को क्लासीफाई किया तो, तो पहली बार एरिस्टोटल ने किसी चीज़ का साइंटिफिक Classification किया और उन्होंने इस बात को समझना है, प्लांट को ट्री में, श्रब्स में, हर्ब्स में क्लासीफाई किया और एनिमल को दो ग्रुप्स में क्लासीफाई किया, रेड ब्लड सेल्स और विदाउट रेड ब्लड सेल्स। ये दोनों चीज़ों को आपको यहाँ हाईलाइट करना है। तो पहली बार जो हम सिर्फ और सिर्फ हाईलाइटर का इस्तेमाल करेंगे और हमारा सारा काम होने वाला है। एरिस्टोटल पहली बार ऐसे थे, है ना, जो उन्होंने इस चीज़ को प्रॉपर क्लासीफाई किया। ट्रीज, श्रब्स, हर्ब्स, और यहाँ पर रेड ब्लड सेल्स, और जिनके पास नहीं था ये एनिमल्स को क्लासीफाई किया। He also divided animals. इस पेज में इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं याद रखना है, सब एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा काम की नहीं आपको मिलेंगी। एक बात। दूसरी चीज़ बच्चों हम यहाँ समझते हैं, इसके बाद आते हैं लीनियस, है ना, इसके बाद आते हैं लीनियस। जो लीनियस थे, है ना, जो लीनियस थे बच्चों, लीनियस ने 1758 के अराउंड, 1758 के अराउंड इन्होंने टू किंगडम क्लासिफिकेशन किया और उसमें प्लांट और एनिमल को क्लासीफाई किया। लीनियस ने, है ना, टू किंगडम, ये देख रहे हैं, प्लांट और एनिमल को क्लासीफाई किया। मैंने बस एडिशनल बता दिया कि ये ईयर कौन सा था, 1758, है ना, 1758 की बात। इन्होंने जो क्लासीफाई किया इसके कुछ ड्रॉबैक्स थे जिसकी वजह से इस क्लासिफिकेशन सिस्टम को इन्हें चेंज करना पड़ा या नए क्लासिफिकेशन सिस्टम आए। यहाँ जितने भी प्रोकैरियोट्स थे, सिर्फ समझो मेरी बात को, लाइन टू लाइन ही हम बात कर रहे हैं, प्योर NCERT आपके सामने पढ़ूंगा, आपको अपनी NCERT से मार्क करना, बहुत सिंपल, ठीक है ना, बस इतना सा करना है। इनकी, इनकी कमियां क्या थी, इस बात को बहुत ध्यान से समझें। पहली बात, इनका जो सिस्टम था वो डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहा था यूकैरियोट और प्रोकैरियोट में। बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और फंगस, मॉसेस, फर्न्स, जिम्नोस्पर्म, ये सब कुछ को इन्होंने प्रोकैरियोट्स में डाल दिया था। किसको किसको, है ना, ये जो, आ, प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स को अलग से डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहा था, जिसमें फर्न्स, मॉसेस, इनफैक्ट जो फंगस हैं, सब कुछ बच्चों प्रोकैरियोट्स में पड़े हुए थे। सुनना आराम से ना, बहुत सुकून से समझेंगे। दूसरी बात यहां पर प्लांट को बेस, मतलब जो क्लासिफिकेशन था इनका, जो दूसरा सबसे प्रॉब्लमेटिक क्लासिफिकेशन था वो क्या था, classification on the basis of cell wall. इसमें प्लांट को अलग से डाल दिया, है ना, प्लांट को बिल्कुल सेपरेट फॉर्म में डाल दिया, बाकी कैरेक्टर्स को बहुत ध्यान नहीं दिया। तो ये चीजें यहां पर दे रखी हैं। तो दूसरी जो प्रॉब्लम थी, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर को डिफरेंशिएट नहीं किया, फोटोसिंथेटिक नॉन फोटोसिंथेटिक को डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे थे, ये सबको एक में डाल रखा। Classification of organism into plant and animal was easily done and was easy to understand, but फिर भी बहुत से organism, large number of organism did not fall into either category, दोनों में ही नहीं डाल पाए। इनकी कमियां थी, या तो वो क्या था प्लांट या तो फिर एनिमल, सबको एक जगह डालते गए, चाहे वो बैक्टीरिया ही क्यों ना हो।
इतनी ज्यादा ड्रॉबैक के साथ में इन्होंने, इनफैक्ट एक छोटी सी चीज तुमको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, यहां पर पहली बार ऐसा हुआ, क्लेमाइडोमोनास की बात करेंगे अभी थोड़ी देर में ना, इसके बाद वाले में। तो क्लेमाइडोमोनास आपको पता है ऑलरेडी, स्पाइरोगायरा, ये सब कुछ को इन्होंने एल्गी में डाल रखा, समझ रहे हैं ना। तो ये पॉसिबिलिटीज को आपको यहां पर समझना है बेसिक, कि large number of organism did not fall into the either category, ना इसमें आते थे, ना प्लांट में आते थे, ना एनिमल में आते थे, फिर भी उसमें डाल रखा था। इसका मतलब यही रीजन था कि two kingdom classification used for a long time was inadequate, मतलब सफिशिएंट नहीं था। ठीक, तो फिर क्या किया गया, तो फिर क्या किया गया, एक छोटी सी बात, इसमें से आपको दो तीन क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो इसके बाद कई एडिशनल कैरेक्टर्स को लिया गया, जैसे सेल स्ट्रक्चर, है ना, जैसे क्या बच्चों, सेल स्ट्रक्चर, है ना, सेल स्ट्रक्चर को कंसिडर किया गया, nature of cell wall, mode of nutrition, बहुत सी और भी चीजों को बेसिस, बेस मानकर, है ना, बेस मानकर, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, तब क्लासिफिकेशन सिस्टम में कुछ चेंजेस किए गए और इसके बाद कुछ नई चीजें डिसाइड की गई, इसके बाद ही कुछ नई चीजें डिसाइड की गई। बहुत से ऐसे डिफरेंसेस थे, बहुत सी ऐसी कमियां थी जो यहाँ पर थी। फिर आता है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। फिर आता है बच्चों ये यहाँ पर फाइनली फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, और इस किंगडम में क्या-क्या चीजें थी ध्यान से सुनेंगे। इस किंगडम को किस बेस पे क्लासिफाई किया गया, ये क्वेश्चन आता है, हर बार आता है, आपको मैं इस वाले पेज में दिखाऊंगा अभी, है ना। इनको क्लासिफाई किया गया on the basis of cell type, ये अपने आप में एक क्वेश्चन है। On the basis of cell wall, nuclear membrane, body organisation और mode of nutrition. 1 2 3 4 5, these are the 5 points, है ना। ये नोट करना है तुमको NCERT में, हाईलाइट करना है, जिसके बेसिस पर इनको क्लासीफाई किया गया, जिनके बेसिस पर बच्चों इनको क्लासीफाई किया गया। जब भी पूछा जाए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किस बेस पर क्लासीफाई किया गया है, तो ये पांच चीजें हैं, यहां से नोट कर लो। एडिशनली ये भी कुछ points, habitat, mode of reproduction, evolutionary relationship को भी कंसिडर किया। हालांकि इसके बीच में भी बहुत सी चीजें आई, but we are discussing only and only NCERT, ठीक है। अब समझो, सेल टाइप में अगर मैं बात करूं तो जो प्रोकैरियोट्स हैं वो सिर्फ एक ही हैं, मोनेरा। यूकैरियोट्स ये सारे हैं। सेल वॉल की अगर मैं बात करूं तो ये अपने आप में क्वेश्चन बनने के लिए हैं, ये नॉन सेलुलोसिक सेल वॉल है, मतलब सेलुलोज नहीं है, बट कुछ पॉलीसेक्राइड्स और अमाइनो एसिड का कॉम्बिनेशन है। कुछ कुछ में प्रोटिस्टा में सेल वॉल होते हैं, कुछ में नहीं होते हैं, जैसे कि यूग्लिना, उसमें पेलिकल प्रोटीन होता है ना।
इसमें होता तो है बट वो काइटिन प्रेजेंट होता है। क्या होता है? काइटिन प्रेजेंट होता है, ठीक। इसमें सेलुलोज प्रेजेंट होता है और इसमें तो एब्सेंट ही होता है। और ये अपने आप में एक क्वेश्चन है 2015 का, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वाली बात करें, है ना, और यहाँ पर इसकी बात करें तो which of the following living organism completely lack cell wall. तो हमने क्या पढ़ा? Animal do not have cell wall, ये लाइन है ना इनडायरेक्ट, तो हमें यहाँ पर एलिमिनेट करना पड़ेगा कि साइनोबैक्टीरिया तो नहीं है, ये फंगस है, ये भी बैक्टीरिया है, ये सिर्फ एनिमल है। Answer will be this. 2015 ये 14 का क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चंस लाइन टू लाइन बनते हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं और चाहता हूं कि हर वो पॉइंट पढ़ो यार जो तुम्हारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, उसी पर बात करेंगे। सिर्फ NCERT पढ़ना है, इस बात को समझो, सिर्फ NCERT पढ़ना है, पॉसिबिलिटीज ऑटोमेटिकली निकल कर आएंगी, ट्रस्ट मी। एक और क्वेश्चन जो यहां से बनता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहां पर एब्सेंट है? यूनिक थिंग is this, ये 2015 का क्वेश्चन है। तुम अपने NCERT में जाओ, यहां लिखो 2015 में क्वेश्चन आया था, ये 2014 में क्वेश्चन आया। और the best thing is इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, बहुत आसानी से इस चीज़ को आप सॉल्व, ठीक है। मेरे नाम से सर्च कर लो, आपको मिल जाएगी टेलीग्राम, है ना। Body organisation, cellular, cellular, multicellular, कभी कभी लूज टिश्यूज, यहाँ टिश्यू या ऑर्गन, तो इसके बेसिस पर इसके क्लासिफिकेशंस हुए। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, कौन सा ऑटोट्रॉफिक है, कौन सा कीमो हेटेरोट्रॉफ है, कीमो ऑटोट्रॉफ्स है, फोटो ऑटोट्रॉफ्स है, ऐसी पॉसिबिलिटीज यहाँ पर बनाई। और ये बेसिस था क्लासिफिकेशन। इसी टेबल टेबल से दो क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो फ्यूचर में और आने की पूरी संभावनाएं हैं और मेरी जो प्रोटेक्शन है इनमें से क्वेश्चन ज्यादा आएंगे, किसकी सेल वॉल किससे बनती। अगली बात, तो दो क्वेश्चन आपको मैंने यहाँ पर समझाए बेसिक, है ना बच्चों, दो क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर बेसिक फॉर्म में समझाए। अगली जो बात करनी है तो विटेकर की जब बात कर रहे हैं, आर एच विटेकर 1969 की बात है ना, है ना, 1969 की बात है। इन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन प्रपोज किया और इसके बेसिस पर इन्होंने मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटेई और एनिमलिया कर किया। और ये अपने आप में बहुत हिट क्वेश्चन है कि मेन क्राइटेरिया क्या क्या है, मेन क्राइटेरिया है ना, क्लासिफिकेशन क्या है। पहला cell structure, body organisation, mode of nutrition, reproduction and phylogenetic relationship. उसी बात को दोबारा से यहां पर समझा, कोई कंफ्यूजन नहीं किसी बच्चे को। तो क्वेश्चन क्या है यहां पर, five kingdom classification suggested by R H Whittaker is not based on, not based on, इस बात को समझें, मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, रिप्रोडक्शन है, बट मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की बातें नहीं की थी। प्लीज मेरी बात को बहुत ध्यान से समझें। सेल वॉल था, 2014 का क्वेश्चन है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन था, हाँ था, सिर्फ रिप्रोडक्शन था, लेकिन वो किस मोड से हो रहा है इस पर बहुत चर्चा नहीं की थी। कॉम्प्लेक्सिटी, सेल ऑर्गेनाइजेशन है ना, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की बातें हो गई, यस और नो।
बट इसमें से कौन सी चीज़ें तो बड़ी कंफ्यूजिंग सी चीज़ें थी जब बच्चों ने सॉल्व की। सर रिप्रोडक्शन तो था नहीं, रिप्रोडक्शन था, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं था। क्या बड़े प्यार से इसका आंसर गलत कर सकते हो अगर तुमने नहीं पढ़ा ध्यान से? हर लाइन को पढ़ो, उस लाइन का मतलब समझो, कितना अच्छा है। और तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हो। एंड ट्रस्ट मी, हर साल 12 से 15 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के डायरेक्ट चिपका देते हैं, डायरेक्ट। ये मैं कम बोल रहा हूँ, उससे ज़्यादा भी आ सकते हैं। मेरे साथ सॉल्व करो, इस पूरे NCERT, अ, सिंप्लीफाइड सीरीज को देखो बच्चों। And I am promising you, कुछ भी इसके बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि मैं NCERT पढ़ा रहा हूँ। NCERT की हर उस वर्ड को समझाऊंगा जो तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगली बात। तो ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई। Five kingdom classification, main basis of classification क्या है, तो आपको ये चीज समझ में आनी चाहिए। Cell wall is not a main basis, कि स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल कैसे, सेल वॉल है या नहीं है बस। Structure of nucleus is not basis कि प्रोकैरियोट्स की बात कर रहे हैं कि उसके अंदर का स्ट्रक्चर कैसा है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तो बात की ही नहीं थी उन्होंने, सिर्फ रिप्रोडक्शन की बात की थी। तो मेन बेसिस जो डायरेक्ट उनके पॉइंट्स में लिखा है, that is mode of nutrition. Answer बड़े प्यार से निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है? हमें तुक्का नहीं लगाना, हमें लॉजिक समझना है। तो क्या हम, क्या हम मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, और यहां पर जाकर बच्चों मेरे कहने पर ये काम करो पूरे टाइम, अब आगे मैं करूंगा नहीं ये काम, तुमको खुद करना है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन कब का क्वेश्चन है ये? 2002 का। यहां लिख लो 2002। तुम्हारे सामने करवा रहा हूं सब कुछ प्रूफ के साथ में, मैं चाहता हूं इसको ध्यान से करो। उसी तरह से हमने बात की रिप्रोडक्शन की, ये 2014 का क्वेश्चन है। ताकि अगली बार जब पढ़ो तो सिर्फ 2014 लिखने से काम नहीं चलेगा। मेरी NCERT स्निप की पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, एक पूरा लिंक डाल दूंगा, इनफैक्ट इसी में लिंक डाल दूंगा। तुमको क्या करना है, NCERT स्निप से पढ़ो, NCERT ही पढ़ रहे हो, साथ साथ में ये भी कर रहे हो, क्योंकि ये तुम्हारे में तुमको लिखना पड़ेगा। मैं लिखा लिखा है, ठीक है ना, जम रही बातें। चलो अगली बात, जब आप किसी चीज पर पूरा रिसर्च करते हो तो पॉसिबिलिटीज ऑटोमेटिकली अच्छी निकल कर आती हैं। ट्राई करना, तुमको भी मजा आएगा। फाइव किंगडम सिस्टम के बाद में बच्चा एक और सिस्टम आता है, उसको बोलते हैं सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन। उसमें पता है किंगडम से भी बड़ा होता है डोमेन, किंगडम से भी बड़ा होता है बच्चों क्या, डोमेन। तो वहां पे three domain system word use किया। क्या वर्ड यूज किया? Three domain system. ये NCERT की लाइन है, थ्री डोमेन सिस्टम। इसमें मोनेरा को दो डोमेन में डाल दिया, आर्किया, you bacteria दो के, और बाकी यू कैरिया, है ना। तो यहां पर तीन थे, मैं लिख भी देता हूं, NCERT में लिखा नहीं लेकिन हिंट तो है। कौन कौन से? आर्किया, you bacteria and eukarya, है ना, स्पेलिंग देख लें। अब आर्किया में तो ये डोमेन है, तीन डोमेन है ना, थ्री डोमेन है। इसका किंगडम कौन सा था, इसका किंगडम कौन सा था, ध्यान से सुनो। आर्किया तो है आर्की बैक्टीरिया, you bacteria, और इसमें चार किंगडम है, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमलिया। मोनेरा को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया इसको, इससे टोटल कितने किंगडम हो गए, छह। तो this is six kingdom classification, leaving the remaining eukaryotic organism in third domain and therefore six kingdom classification. ये बस इतनी सी बातें बताकर इन्होंने बोला हायर क्लास में पढ़ोगे तो आपको सीधा सा क्वेश्चन ये आएगा कि थ्री डोमेन सिस्टम में मोनेरा को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, कितने डोमेन में, तो दो डोमेन, कितने किंगडम में, दो किंगडम में। ये लॉजिकल बात है। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को एक डोमेन में लेकिन चार किंगडम में, इतनी सी बातें दे रखी है और इन सबको कंबाइंडली सिक्स किंगडम classification बोलते हैं। कल को ये क्वेश्चन आ जाएगा तो ये मत सोचो कि आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आया है, चीजें NCERT की हैं, बहुत सिंपल सी। बात करते हैं आगे। Let us look at the five kingdom classification to understand the issue and consideration that influence the classification system. Early, ये कुछ फालतू की बातें हमें पढ़नी पड़ती हैं ताकि हमें ये लगे कि हमने पूरा पढ़ा है, छोड़ने पर फील नहीं आती, पढ़ते हैं। Earlier classification system include bacteria, blue green algae, mosses, fungi, gymnosperm, सब कुछ, they all are under plant. ये सब कुछ किसके थे, प्लांट का। The character that unified these complete, है ना, किस बेसिस पर इसको क्लासिफाई किया गया था, तो ये अपने आप में एक क्वेश्चन है कि अर्लियर classification मतलब टू किंगडम classification सिस्टम तक blue green algae, fungus, moss सबको प्लांट के अंदर डाला गया, इंक्लूडिंग बैक्टीरिया। क्यों? क्योंकि उन सब के पास सेल वॉल था। यही बातें हो, उन सब के पास बच्चों क्या था, सेल वॉल था। अब बाद में उसको चेंज कर दिया गया। तो ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, ये अपने आप में क्वेश्चन है, आपको ये चीज समझनी होगी। Why bacteria, blue green algae, fungus, mosses, ferns, gymnosperm और एंजियोस्पर्म को प्लांट के अंदर अर्लियर classification सिस्टम में रखा गया था, क्योंकि उसमें सेल वॉल था। बस इतनी सी बात आपको स्पेशली याद रखनी। एक बात, this place together group which widely differed in other characters. कुछ मेरे साथ पढ़ लो, जहां समझाना होगा मैं फोकस करके हिंदी में समझा दूं, पढ़ो बस मजे से। तुम भी NCERT खोल कर बैठो, मेरे साथ मार्क करो, you will feel good. आज तो यार दो ढाई घंटे में पूरी पूरा चैप्टर कंप्लीट करवा दिया सर ने, इंक्लूडिंग PYQs, ठीक है। तो ये एकदम प्रिसाइज स्टडी होगी, प्रिसाइज लर्निंग होगी। हम चीज़ों को समझ रहे हैं, वन शॉट फॉर्म में समझ रहे हैं ना, और वो भी NCERT को समझ रहे हैं। This group together which widely differ in other characters, it brought together the prokaryotic bacteria and green algae. इसकी वजह से क्या हुआ, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया और ग्रीन एल्गी, जो कि एक साइनोबैक्टीरिया के फॉर्म में, ब्लू ग्रीन एल्गी है ना, इनको आपस में साथ में लेकर आता है ना, इसको आपस में साथ में लेकर, किसके साथ में, प्रोकैरियोट को यूकैरियोट के साथ में लेकर आता है। इतनी कमियाँ थी। It also group together the unicellular organism and multicellular organism, जैसे ये मैंने बताया क्लेमाइडोमोनास स्पाइरोगायरा को साथ में ले आया, किसमें, एल्गी में। आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, इन अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम मैंने अभी बताया था, Chlamydomonas and Spirogyra considered in, answer क्या जाएगा, जब भी वर्ड आ जाए अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम तो आंसर आपको ये लिखना पड़ेगा कि एल्गी में। Classification did not differentiate between heterotrophic and, है ना, हेटेरोट्रॉफिक ग्रुप, मतलब फंगस एक हेटेरोट्रॉफ्स है और ये ऑटोट्रॉफ्स है, जबकि दोनों को साथ में रखा गया था, तो ये तो लिख लो, है ना। और साथ में इसकी सेल वॉल जो थी वो भी डिफरेंट थी, तो बेसिक्स तो यही था ना कि वॉल कॉम्पोजिशन इसका तो काइटिन से है। तो ये चीज़ यहाँ इनडायरेक्टली लिखी भी है कि फंगस के अंदर क्या है, काइटिन प्रेजेंट है। फंगस के अंदर बच्चों क्या है, काइटिन प्रेजेंट है। And the best thing is in their wall chitin के फॉर्म में है ना। और प्लांट हैव क्या, सेलुलोसिक सेल वॉल। हालाँकि आपको इसको मार्क करने की जरूरत है तो ठीक है, वरना तो टेबल में है, क्योंकि ऐसे डाटाज एग्जाम में पूछे जाते हैं कि उसकी वॉल किससे बनी, उसकी वॉल किससे बनी। When such characteristics were considered, the fungi were placed in separate kingdom. तो उसके बाद फंगस को क्लासिफाई किया गया अलग से किंगडम फंजाई, ठीक है। सेल वॉल के बेसिस पर फंगस को अलग डाला गया और उसके autotrophic heterotrophic mode of nutrition के बेसिस पर फिर फाइनली उसको सेपरेट कर दिया गया। ये तो बिल्कुल अलग है, ये हेटेरोट्रॉफ है, इसकी काइटिन है cell wall. All prokaryotes were grouped together under kingdom Monera, है ना। ये एक हल्का फुल्का क्वेश्चन है, बट क्वेश्चन तो क्वेश्चन है कि prokaryotic organism grouped under which organism, और ऐसे ऑर्गेनिज्म जो यूनिसेलुलर और यूकैरियोट हैं उनको प्रोटिस्टा के अंदर डाल दिया गया, है ना, है ना, बातें समझ पा रहे हैं। अब इसमें क्या हुआ, एक थोड़ी सी कंफ्यूजन थी, क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला जो कि पहले एल्गी में डाले गए थे प्लांट के अंदर, जैसे पहले प्लांट ही था ना, प्लांट के अंदर भी अलग क्लासिफिकेशन थी, तो उसमें एल्गी में डाले गए थे क्योंकि दोनों में सेल वॉल थी। और उसके साथ में पहले वाले में क्या डाला गया था, पैरामीशियम और अमीबा, है ना, ये दोनों एनिमल किंगडम में डाले गए थे। तो ये क्वेश्चन कैसा बन रहा है, बस मेरे साथ ये सीखो। In earlier classification system, in earlier classification system Chlamydomonas and Chlorella both placed under plant. Why? Because दोनों में ही सेल वॉल थी। अब वो यूकैरियोट थे, प्रोकैरियोट थे, मल्टीसेलुलर थे, ऐसी की तैसी, उनके दोनों के अंदर ही क्या थे बच्चों, सेल वॉल थे। Why amoeba and paramecium both are put under animal kingdom? क्योंकि दोनों do not है, दोनों के पास ही सेल वॉल नहीं थी। ऐसे ही क्वेश्चंस आएँगे, इनके डाटाज आपको तैयार करने, इनके नोट्स आपको प्रिपेयर करने हैं। लर्निंग के तीन फेज, सुनना जो तुम्हारा चल रहा है और साथ में समझना, तो ये एक प्रोसेस है पैरेलल। कई लोग पढ़कर समझते हैं, कई लोग सुनकर समझते हैं। सुनकर समझने से ज़्यादा समझ में आता है, और वो भी लाइव। लाइव मतलब कुछ चीज़ें चल रही हैं, आप इसको भगा नहीं सकते ना, इस वीडियो को भगा कर देखो नहीं भागेगी, बैक कर सकते हो लेकिन आगे नहीं ले जा सकते, राइट। अब इस बात को समझो, ये पहला स्टेप हुआ, आप किसी चीज़ को पढ़कर सुनकर समझ रहे हो। दूसरा स्टेप, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हो क्वेश्चन की, हालांकि मैं इसमें एमसीक्यूज लेकर आया हूं। तीसरा स्टेप, उसको तुम खुद से नोट्स में डाल रहे हो, क्योंकि जब तक बिना देखे आप एक बार बना लो नोट्स, फिर उसको शॉर्ट में एक पेज में दो पेज में ना लिख पाओ ना, तो वो चीज़ तुमको याद नहीं हुई है। Try to like create a short notes, वो फायदा करेगा तुमको। इन सबको पॉइंट में लिख लो, इन सबको मैं मुश्किल से तीन या चार पॉइंट्स में समअप कर सकता हूं, समझ रहे हो। Which were earlier placed in this, है ना। It has put together organism which in earlier classification were placed in different kingdom. एक, this happened because the criteria of classification change and this kind of change will takes place in future too. Future में भी ये changes हो सकते हैं, depend करता है कि कोई नई चीजें discover हो गई, कुछ नई चीजें पता चल गई, right. Depending on the improvement in our understanding of the characteristic, depend करता है कि हमारा future में अप्रोच क्या है किसी चीज को समझने का। Over time, an attempt has been made to evolve the classification system which reflect not only the morphological, physiological, reproductive similarities but also phylogenetic. अब यहां पर एक क्वेश्चन बनता है तुम्हारे पास, what is the meaning of phylogenetic system? इसका मतलब इवोल्यूशन। एक कीवर्ड सिखा रहा हूं, NCERT में लिखा है, आपको सिखा रहा हूं, neet में आ जाएगा। इन दिस चैप्टर, अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन चल रहा है, माहौल बनाया जा रहा है, अभी चैप्टर शुरू होगा मोनेरा से। We will study characteristics of Monera, Protista, fungi specially Whittaker में। प्लांटे एनिमलिया को हम प्लांट और एनिमल किंगडम में पढ़ेंगे चैप्टर नंबर थ्री में और चैप्टर नंबर फोर में डिटेल में। हालांकि यहां पर भी तीन चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात करते हैं बच्चों किंगडम में, कोई कष्ट तो नहीं। सबसे पहली बात किसकी करेंगे? किंगडम मोनेरा, कोई दिक्कत नहीं। ये आपके लिए एक पॉइंट है, एक क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है question? Sole member of Monera is, ये क्वेश्चन आ गया, आंसर जाएगा बैक्टीरिया। आंसर जाएगा बच्चों क्या? बैक्टीरिया। मोनेरा के अंदर सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया आते हैं। वो बैक्टीरिया किस टाइप के हैं? वो एक अलग मोड ऑफ डिस्कशन है, समझ पा रहे हो? वो अलग ही एक मोड ऑफ डिस्कशन है। कहानी को ध्यान से समझें, है ना, कहानी को ध्यान से समझें। अगली बात, Bacteria is what? Most abundant micro organism. क्या वर्ड यूज किया? मोस्ट अबंडेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सबसे ज्यादा पाया जाने वाला। ये भी अपने आप में क्वेश्चन है, हर जगह मिलते हैं, एवरीवेयर। बातें समझ पा रहे हैं? अगर मैंने एक मुट्ठी भर मिट्टी उठाई तो उसके अंदर हंड्रेड्स ऑफ बैक्टीरिया मिलते हैं, है ना। हर कंडीशन में मिल सकते हैं, चाहे वो हॉट स्प्रिंग हो, चाहे वो डेजर्ट हो, वहां पर भी आपको बैक्टीरिया मिलेंगे। स्नो हो या डीप ओशन, हर जगह बैक्टीरिया मिल रहे हैं, हर कंडीशन में मिल रहे हैं, जिंदा के फॉर्म में, पैरासाइट के फॉर्म में, किसी भी तरह से। साथ साथ में अगर हम बैक्टीरिया को क्लासिफाई करें तो NCERT इसके बारे में क्या कहता है, ध्यान से सुनना। हर लाइन को सुन लेना चाहिए टीचर से। फायदा क्या होता है, क्या पता उस लाइन का मतलब हमने कुछ और समझा था बट ओरिजिनल मतलब और हो। समझ पा रहे हो? कई बार कंसेप्ट कुछ और निकलता है, हमने जबरदस्ती कुछ गलत ही समझ रखा था उसको। सुनना ध्यान से। Bacteria are grouped under four categories. तो क्वेश्चन क्या आएगा, बैक्टीरिया कितने कैटेगरी में डिवाइड करिए? सिंपल क्वेश्चन है, बट अच्छा क्वेश्चन क्या होगा? इन बैक्टीरिया, है ना, there are four categories on the basis of, answer क्या होगा उनके शेप के बेसिस पर, उनके ये सब क्वेश्चन है, मैं दोबारा बता रहा हूं। और शेप के बेसिस पर अगर, है ना, स्फेरिकल वर्ड यूज किया तो उसको क्या बोलेंगे, कोकस। अगर रॉड वर्ड यूज किया है ना, बातें समझ पा रहे हैं, बैसिलस। कॉमा शेप की बात की तो विब्रियो, और स्पाइरल शेप की बात की तो स्पाइरल। ये चार शेप हैं जिसमें आप डायग्राम यहां देख सकते हैं। And the best thing is, एक छोटी सी चीज सिखाना चाहता हूं बच्चों, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ही ध्यान से सुनना। ये जो कोकस, बैसिलस, स्पाइरलम और विब्रियो की कहानी सुन रहे हो, neet में यहां पर इसको हटा देंगे, यहां लिखेंगे, इसको कुछ नहीं करेंगे, इसके नीचे लिख देंगे ए, इसको भी हटा देंगे, इसके नीचे लिख देंगे बी, इसके नीचे सी, इसके नीचे डी। तुमसे लेबलिंग पर कहानियां पूछ लेंगे और तुमको पता होना चाहिए। तुमको इसको हटा देंगे और बोलेंगे जी एक्स क्या है, है ना, क्या बोलेंगे, एक्स क्या है। इसको हटा देंगे, बोलेंगे जी वाई क्या है। समझ पा रहे हो? Find out the X and Y in the given figure. क्या तुम इस लायक अपने आप को बना पा रहे हो कि तुम जब इस बार neet का एग्जाम हो तो तुम ऐसी चीज़ों को भी कर पाओ, क्योंकि तुम हमेशा डायग्राम को स्किप कर देते हो। और अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो हाँ, यस सर। ठीक है, चीज़ों को समझ पा रहे हो। कोकाई, बैसिलस, स्पाइरलम। अच्छा, जब इतनी कहानियां हम समझ पा रहे हैं तो इनके स्ट्रक्चर तो बहुत से सिमिलर होते हैं, है ना, बट इनके जो बिहेवियर्स होते हैं वो बड़े अलग अलग होते हैं, है ना। कई ऐसे भी बैक्टीरिया हैं जो ऑटोट्रॉप्स हैं, कहने का मतलब कई ऐसे भी बैक्टीरिया हैं जो ऑटोट्रॉप्स हैं, मतलब they synthesize their own food. कहाँ से बनाते हैं? छोटा सा वर्ड बन गया ना आपके लिए, क्वेश्चन बन गया कि synthesis of their own food always done by inorganic substance, one thing. कुछ लाइट की प्रेजेंस में, कुछ केमिकल के प्रेजेंस में ना, कुछ तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स होते हैं, कुछ कोई कोई केमिकल है उसी से अपना एनर्जी डेवलप कर लेते हैं ना। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कई बार तो क्या करते हैं वो डेड ऑर्गेनिक मैटर से हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी ले लेते हैं। तो डिपेंड करता है, इनकी बिहेवियर बहुत ही वर्सेटाइल है, बहुत ही वेराइटीज़ हैं इसके अंदर। समझने की बात को समझ, हम बैक्टीरिया समझ रहे हैं, सुकून से समझ रहे हैं, और बैक्टीरिया को समझते समझते you bacteria समझ रहे हैं, आर्की बैक्टीरिया समझ रहे हैं, मल्टीपल टाइप समझ रहे हैं। अच्छा, ये जो आर्की बैक्टीरिया है बच्चों, एक खास बात क्या, ये बैक्टीरिया के अंदर ही आता है, बट इसके अंदर कुछ यूनिक प्रॉपर्टीज हैं। इसके अंदर कुछ यूनिक प्रॉपर्टीज हैं। क्या? ये हार्श हैबिटेट में रह सकता है, लिविंग फॉसिल भी बोलते हैं इसे, हार्श हैबिटेट में रह सकता है। And the best thing is extreme salty area, halophiles बोलते हैं, अपने आप में क्वेश्चन हो गया। Extreme hot spring, thermoacidophiles, marshy area जहां पर मीथेन प्रोड्यूस होती है, दलदली एरिया, मेथेनोजेंस। तो there are three type of archaebacteria, three NCERT की बात कर रहा हूं और कुछ नहीं। There are three type of archae, ये आर्की बैक्टीरिया, जिसमें आपको यहां पर समझ में आना चाहिए। अगर आर्की बैक्टीरिया ऐसे हैं और वो मोनेरा के अंदर ही आते हैं तो इनको बैक्टीरिया क्यों नहीं कहते, आर्की बैक्टीरिया क्यों कहते हैं? ये अपने आप में एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। Reason is they have different cell wall structure, और इतना कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है कि they can survive in harsh environment, इनके अंदर कुछ भी इफेक्ट नहीं होता है। And that's why they are classified into separate thing, है ना। मोनेरा में ही है, लेकिन मोनेरा में you bacteria और आर्की बैक्टीरिया दोनों अलग अलग हैं। बातें समझ पा रहे हैं? अच्छा जी, एक इंटरेस्टिंग चीज, ये जो मार्शी एरिया वाला मेथेनोजेंस है, ये कुछ रूमिनेंट एनिमल्स के अंदर भी प्रेजेंट होता है, है ना। रूमिनेंट एनिमल जो जुगाली करते हैं, गाय भैंस ऐसे अपने का खाली बैठे मुंह चबा रहे होते हैं, वो अंदर से निकाल रहे हैं, उसको दोबारा च्यू कर रहे हैं, काउ बफेलो, है ना। और इनका जो काउडंक होता है, उससे हम बायोगैस मीथेन प्रोड्यूस कर सकते हैं। We can, है ना, सिंथेसाइज मीथेन या produce methane from their cow dung. क्यों? क्योंकि उसके अंदर रुमेन में होता है, उनका, उनके स्टमक के चार पार्ट होते हैं अलग अलग, तो एक रुमेन पार्ट होता है, ओमेसम, एब ओमेसम, ऐसे करके चार पार्ट होते हैं उसमें। उसमें एक जो रुमिनेंट पार्ट है, रुमेन वाला, वहां पर ये बैक्टीरिया होते हैं मेथेनोजेंस, जो उनके फीकल मटेरियल में उस मेथेनोजेंस को ऐड कर देते हैं, तो उनका जो गोबर निकलता है, काउ डंग जिसको बोलते हैं, उससे हम कल को बायोगैस बना सकते हैं। बस यही चीज़ें आपको समझनी है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ है ही नहीं। आप सोचते हो ना कि बड़ी बड़ी किताबें पढ़ने से कुछ होगा, सिर्फ और सिर्फ NCERT आता, सिर्फ और सिर्फ बच्चों NCERT आता। अब देखो कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ समझा रहा हूँ, कैसे क्वेश्चन पूछा गया है। In which kingdom would you classify archaea and nitrogen fixing? Archaea हमेशा किस में आ जाएगा, हम लिख सकते हैं extreme saline condition archaea bacteria लिख सकते हैं, हाँ या ना? भाई इसमें जाकर एक्सट्रीम सलाइन यहां लिखा हुआ है, 2017 लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? कहाँ गया 2017 लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? ऐसे अभी जाकर मार्क करो ना, शर्माते क्यों हो भाई? एक्सट्रीम सलाइन कंडीशन कहाँ गया? हाँ, ये ऐसे मार्क करो अपने NCERT, आपकी, आपको भी तो पता चले मेरी कितनी लाइंस डायरेक्ट NCERT से पूछी गई, समझ पा रहे हो? ये तो कॉमन क्वेश्चन था, वैसे भी आप लगा सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो, मेथेनोजेंस बिलोंग टू 2016 में, इसी, इसी पैराग्राफ से है ना, मेथेनोजेंस 2016, फील लो, बहुत मजा आएगा, है ना। इनफैक्ट ये वाला जो था ना 2000, ये मोनेरा वाला है ना, आर्किया, ये 2003 में पूछा गया था। यहाँ मार्क करो, इसके नाम के आगे मार्क करो, तुम्हें पता भी तो हो ना, हालांकि मोनेरा में भी मार्क हो सकता है। फील करो, देखो अभी इसी से कितने क्वेश्चंस बनकर आ रहे हैं। मेथेनोजेंस हो गया। अच्छा, primitive prokaryotes responsible for the production of biogas from dung of this, 2016 का neet 1 है ना, मेथेनोजेंस दो बार आ गया है, है ना, उसी में, चलो नहीं लिखते। अच्छा जी, अगली बात, which of the following is likely present in deep sea water? लो भाई आंसर आ गया, आर्की बैक्टीरिया। एक्सट्रीम कंडीशन है ना, एक्सट्रीम कंडीशन है ना, तो ये लाइन पिछले में थी ना कि they are present in everywhere, यहीं कहीं हम लोगों ने पढ़ा भी था, डीप ओशन। ऐसे मार्क करो, लिखो 2003, ये लाइन आई थी बस, हाँ उसका मतलब आपको नहीं समझ में आया तो अभी समझ लो, कई बार आंसर से हम क्वेश्चन समझ लेते हैं। 2003 लिख लो। फील आ रही है थोड़ी बहुत, क्या हम इन चीज़ों को कर सकते हैं, है ना?
आगे जा रहा है नहीं जा रहा है? हाँ, अब देखो, hypothermic organism that grow in acidic pH, this eubacteria and archaea, बिल्कुल ठीक बात है। आपको पता है ना आर्किया में तो होता ही होता है, कुछ कुछ you bacteria में तो 2010 का क्वेश्चन है। एक्सट्रीम कंडीशन ना, थर्मोएसिडोफिल्स की बात कर, किसकी? भागता क्यों नहीं? थर्मोएसिडोफिल्स कहाँ गया? ये किस ईयर में था? किस ईयर में था? 2010 में था। हाँ 2010 में था। आप मार्क करो, अपनी NCERT को मार्क करो and you will feel good. बस एक पैराग्राफ में, ज्यादा नहीं, ऐसे मैं बार बार नहीं मार्क करवा रहा हूँ, तुमको सिखा रहा हूँ कि एक पैराग्राफ कितना कलरफुल दिखता है, एक ही पैराग्राफ से आपके अलग अलग सालों में कितने क्वेश्चन पूछे गए। ये देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन, कॉम्बिनेशन स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं। पूछा है इसमें से करेक्ट कितने हैं, पूछा है इसमें से करेक्ट कितने हैं, ठीक, ध्यान से सुनना। मेथनोजेंस प्रोड्यूस मेथेन, बिल्कुल ठीक बात है। Nostoc is a filamentous blue green algae, अभी आगे पढ़ेंगे, हालांकि ये भी सही है। Chemosynthetic autotroph bacteria synthesize cellulose from glucose, गलत बात है, है ना। ग्लूकोज बनाते हैं सेलुलोज से, सेलुलोज फ्रॉम ग्लूकोज गलत हो गया। माइकोप्लाज्मा भी आगे पढ़ेंगे, ये भी सही है। आंसर है 2010 में क्वेश्चन आया, हालांकि इसको सबसे लास्ट में मैं डाल देता हूँ, ठीक है। ये देखो आर्किया पर question, in the light of recent classification system into three domain system, कहाँ का क्वेश्चन है समझ में आया? थ्री डोमेन सिस्टम है ना। Which of the following statement is true about archaea? Archaea have some novel feature that absent in, बस बात खत्म। तो थ्री डोमेन सिस्टम में आर्किया की खास बात आपको समझ में आ गई है ना, ये अभी अभी आपको मैंने बता दिया। आप बैक जाकर थ्री डोमेन सिस्टम के बगल में इस चीज को नोट कर सकते हो, थोड़ा बैक जाओगे आपको सब चीजें दिख जाएंगे, है ना। थ्री डोमेन सिस्टम किधर गया, है ना, मोनेरा ये गायब ही हो गया शायद, ये तो यहाँ 2008 है ना, थ्री डोमेन सिस्टम 2008 में क्वेश्चन आया। सिर्फ मार्क ही तो करना है, तुम देखोगे हर लाइन NCERT की कहीं ना कहीं डायरेक्ट पूछी जा रही है और कुछ भी चीजें छूटी नहीं है, कुछ भी चीजें छूटी नहीं है। चलो भाई ये देखो एक और क्वेश्चन आ गया, सेल वॉल के स्ट्रक्चर के बेसिस पर क्वेश्चन आ गया, है ना। मैंने बोला ना किस बेसिस पर चेंज है, क्योंकि उसका सेल वॉल एक ही पैराग्राफ से भाई साहब कितने क्वेश्चन पूछोगे, देख रहे हो एक और क्वेश्चन। तो ये पॉसिबिलिटीज आपको समझ में आनी चाहिए। अब जो क्लासीफाई किया गया ये पिछले वाले क्वेश्चन का ही है। क्लेमाइडोमोनास एंड क्लोरेला कहाँ से है, तो आपको प्रोटिस्टा तो पता ही हो गया ना, अब अब तो कहाँ पर है, है ना, पहले इसको अलग क्लासीफाई किया था। Membrane bound organelles absent in, absent, ध्यान से सुनो, ईस्ट वगैरह की बात कर रहे हैं, प्रो, प्रो, प्रोटिस्टा की बात कर रहे हैं, बट ये तो क्या है, स्ट्रेप्टोकोकस, कोकस मतलब बैक्टीरिया, मैं तुमको सिखाना चाहता हूं बच्चों, सीधा सा एक ईमानदार एफर्ट है मेरा तुम्हारे लिए। क्या ये क्वेश्चन डायरेक्ट NCERT में लाइन है, लेकिन क्या ये बाहर की है? तो आप बोलोगे डायरेक्ट तो नहीं है, बट क्या ये बाहर का है? नहीं। स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया में दिया और बैक्टीरिया में ये भी दिया है कि membrane bound cell organelles absent होते हैं। दोनों के नॉलेज को कंबाइंड करो, 2000 के 10 के क्वेश्चन में 4 नंबर एकदम बिंदास लेकर, ठीक है। देख रहे हो possibilities, difference in gram positive and gram negative bacteria क्यों है? सेल वॉल का स्ट्रक्चर। ये थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस था, हमारे अभी सिलेबस में नहीं है। मोनेरा से कौन बिलोंग करता है? ना ही ये, ना ही ये, ना ही ये, यू है ना, एस्चेरिचिया कोलाई। एक लॉजिकल क्वेश्चन है, थोड़ा पुराने में पूछ लिया गया। आर्की बैक्टीरिया को मैंने बोला क्या? Living fossil, oldest living being, oldest living being. तो ये पॉसिबिलिटीज आपको समझ में आनी चाहिए, ये पॉसिबिलिटीज आपको समझ में आनी चाहिए। ये आर्की बैक्टीरिया की बातें कर ली। जरा समझते हैं you bacteria. You bacteria में क्या है? नॉर्मल बैक्टीरिया है, है ना। You bacteria सबसे बड़ा यही लगता है लोगों को, बट इतना कुछ है नहीं कि बैक्टीरिया सर, मोनेरा सर कितना बड़ा है, नहीं ऐसा कुछ नहीं। You bacteria की बात करें तो इनका बेसिक मतलब क्या होता है? यू का मतलब पता है क्या होता है? ट्रू। यू का मतलब बच्चों होता है ट्रू, ट्रू बैक्टीरिया, ऐसे बैक्टीरिया है ना जिनके पास सारे फीचर्स हैं, लेटेस्ट हैं, वो तो पुराने वाले है ना। एक खास बात क्या, इनके पास प्रॉपर सेल वॉल है और अगर मोटाइल है तो इनके पास फ्लैजिला ज़रूर है, इनके पास फ्लैजिला ज़रूर है। साथ में इसी के अंदर एक और कैटेगरी है साइनोबैक्टीरिया की, जिसको आप बीजीए बोलते हो, ब्लू ग्रीन एल्गी, जिसको आप बीजीए बोलते हो। And the best thing is, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा ना, एक बहुत ही बेहतरीन आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ब्लू ग्रीन एल्गी में ऐसी क्या चीज़ें हैं जो हायर प्लांट से मैच करती हैं, है ना। हायर प्लांट्स मतलब एंजियोस्पर्म, क्लोरोफिल ए जैसे वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, इनके अंदर भी फोटोसिंथेसिस की पूरी एबिलिटी, तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स, है ना। एक अच्छी बात जो अपने आप में क्वेश्चन बनेगा अभी, साइनोबैक्टीरिया कैसे होते हैं? ये यूनिसेलुलर भी होते हैं, कॉलोनीज भी बनाते हैं, and sometimes they are filamentous, है ना। एक अच्छी बात ये कि कहीं भी एक्वेटिक भी रह सकते हैं, फ्रेश वाटर मेराइन, और टेरेस्ट्रियल भी रहते हैं। बट काम की बात यह कि अकेला कॉलोनी और फिलामेंट के फॉर्म, तीनों के फॉर्म में ही मिल सकते हैं। हर लाइन अपने आप में इंपॉर्टेंट दिख रही है, ठीक है। पॉसिबिलिटीज को समझो, अपने आप मजा आएगा, अपने आप और मजा आएगा, और possibilities. Colonies are surrounded by gelatinousous sheath, है ना, वो भी हम आगे पढ़ेंगे। And the best thing is, ये बहुत अच्छी लाइन है, स्टार लगा। पॉल्यूटेड वाटर में सबसे ज्यादा क्या ग्रो करता है? You have to write blue green algae. नीचे से न्यूट्रिशन, ऊपर से फोटोसिंथेसिस, एकदम झकास, समझ रहे हो ना क्या झकास। इनके लिए ब्लूम का मतलब सडनली कुछ चीजों का एकदम से एक्सट्रीम डेवलप हो जाना is called a Bloom. ज्यादा ही चीजें हो गई तो they are bloom in polluted water. कल को चार ऑप्शन होगा, which are the following will well bloomed in polluted water. उसमें डाइनोफ्लैजिलेट्स वगैरह भी दे दिया जाए, फाइटोप्लैंक्टन दे दिया जाए, कुछ आंसर नहीं जाएगा, आंसर जाएगा blue green algae. Shape wise आपको बता दिया मैंने, यूनिसेलुलर कॉलोनी। काम की बात को समझो, एग्जाम्पल देखिए किसके अंदर, वही क्वेश्चन दोबारा से क्वेश्चन पूछा गया है। ब्लू ग्रीन एल्गी आते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया आते हैं, मेथनोजेंस आते हैं, ये सब। Blue green algae are included in which of the following group, question आ गया, डायरेक्ट आ गया। क्या हम एक पैराग्राफ को करके पांचों दसों क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के कर सकते हैं? हाँ, हम पैरेलल में कर रहे हैं, हम अलग से टाइम नहीं निकाल रहे हैं। हम पैराग्राफ पढ़ रहे हैं उसके क्वेश्चंस कर रहे हैं, हम पैराग्राफ कर रहे हैं उसके क्वेश्चंस कर रहे हैं। साइनोबैक्टीरिया का दूसरा नाम क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी। बहुत टफ क्वेश्चन लग रहा है। तो उसी तरह से which of the following statement is wrong, eubacteria को हम ट्रू बैक्टीरिया बोलते हैं, ना कि false bacteria. This will be the wrong answer. क्या हम बैक जाकर आंसर पर ऐसे टिक कर सकते हैं? इस पीडीएफ से अभी के अभी अपनी बुक में मार्क करो मेरे बच्चे, बिल्कुल तुरंत मार्क करो कौन सा क्वेश्चन। अपनी पीडीएफ में ये सब फिल करो और मुझे व्हाट्सएप करो, मुझे टेलीग्राम करो, मुझे कहीं पर भी मैसेज करो, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ yes sir done, anywhere anywhere, it's all up to you. ये तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे बताओ कि तुम मेरे साथ पढ़ रहे हो, इस एफर्ट को बेकार नहीं जाने दोगे। पूरे पूरे यूट्यूब में कोई ये नहीं करा रहा है, ट्रस्ट मी। NCERT को अगर कोई पढ़ा भी रहा है तो ये नहीं करा रहा है जो मैं करा रहा हूं। NCERT को भी पढ़ो और उसमें कौन सी लाइन कब कब पूछी गई है वो भी समझो, हर एक छोटा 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 छोटा, समझ रहे हो? इस एफर्ट को वेस्ट नहीं जाने देना है, समझ रहे हो? neet की कसम है, मैं नहीं कहता मुझे भेजो, चलो मत भेजो, अपनी बुक में लिखो, उसको याद करो, समझो NCERT की पूरी value. And trust me, selection में biology तुमको कभी धोखा नहीं देगा अगर ये फॉलो कर लोगे। अगली बात करते हैं, these organism can, eubacteria में ही कुछ और बातें करते हैं और उसी से रिलेटेड बात कर रहे हैं। कौन सा? वही ब्लू ग्रीन एल्गी। तो वो जो ऊपर शीट थी ना, है ना, उसको बोल रहे हैं हेट्रोसिस्ट। और ये हेट्रोसिस्ट अभी डायग्राम भी देखेंगे यहाँ पर, है ना, डायग्राम भी देखेंगे। एग्जाम्पल में नॉस्टॉक है और एनाबिना है, है ना। कुछ कुछ कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया है जो ऑक्सीडाइज करते हैं, जैसे मैंने अभी बताया ना कि सिर्फ ब्लू ग्रीन एल्गी ही ये काम नहीं कर रहा, और ये ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी करते हैं।
ये कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को लेते हैं, नाइट्रेट, नाइट्राइट, अमोनिया, और उसको यूज करते हैं एनर्जी बनाने। तो कल को पूछेंगे कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया के लिए कौन सा इनऑर्गेनिक सबस्ट्रेट यूज होता है एटीपी बनाने में, आपको लिखना पड़ेगा नाइट्रेट, नाइट्राइट और अमोनिया। तीन चार ऑप्शंस आपके पास रहेंगे, है ना। साथ साथ में आ, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर, अगर तुम ध्यान से समझो, मेरी जरा सोचो समझो, बात को समझना। कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया का मेन रोल क्या है? They play great role in nutrient cycling. Phosphorus की साइक्लिंग है ना, नाइट्रोजन की साइक्लिंग, सल्फर की cycling, nitrogen cycle, mineral nutrition chapter में पढ़ा भी होगा अगर तो, वंडरफुल। मेरी बातें समझ पा रहे हो। एक बात जरा क्वेश्चन देखो, उसी वाले पार्ट से थोड़ा सा पूछ लिया गया है, बट वही मिक्स्ड क्वेश्चन है फ्रैंकली बोलूँ तो, तो आंसर ये नहीं होगा, मुझे लगता है दो बार आ गया शायद, कोई बात नहीं। ये देखो, organism which obtain energy by oxidising of this question आ गया ना, तो इसका मतलब क्या, ये क्वेश्चन 2002 का था, मतलब ये लाइन छिपी हुई थी जिसमें से 2002 निकल कर आया। कितना अच्छा है। True nucleus is absent in, absent का मतलब कौन सा इसमें से प्रोकैरियोट, एनाबिना नॉस्टॉक आपको पता ही है, है ना, 2005 का था ना, 15 का था। बात समझ पा रहे हो? बिल्कुल बिंदास चीजों को याद करो। ये देख रहे हो, ये इसके बाहर इस है ना म्यूसिलेज की शीथ है बहुत से जो ऊपर ऊपर है, और साथ में ये हेट्रोसिस्ट है जिसका काम, मेन काम क्या है, नाइट्रोजन फिक्सेशन। एनाबिना नॉस्टॉक दो एग्जाम्पल याद करेंगे, है ना, हालांकि ये एग्जाम्पल है नॉस्टॉक, नाइट्रोजन फिक्स करने का काम। That's it, बस यही तो करना है। कितना आसान है चीज़ों को याद करना। अब बात करें हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरिया की, तो अगर सारे बैक्टीरिया की भी बात करें तो, तो मोस्ट अबंडेंट है ही है, लेकिन अगर बैक्टीरिया के अंदर भी अबंडेंट की बात करें बच्चों तो सबसे ज़्यादा मिलने वाले कौन से हैं, ये वाले हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरिया। हेटरोट्रॉफिक बैक्टीरियाज बाकी बैक्टीरिया के कंपेयर में ये सबसे ज़्यादा मिल रहे हैं। और मेजर रोल जैसे किसका, कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स का क्या था, रिसाइकलिंग न्यूट्रिएंट्स, वैसे ही मेजर रोल इसका क्या है, एज अ डीकम्पोजर। ऐसे क्वेश्चन आते neet में, आपको पॉइंट पढ़कर इतने क्वेश्चन कर लो ना कि तुमको लगने लगे अरे यार ये क्वेश्चन बन सकता है, ये अच्छा क्वेश्चन है, समझ रहे हो ना। Many of them have significant impact on human affairs. They are helpful in making curd from milk, या फिर anti antibiotics fixing nitrogen legume root से, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कुछ कुछ पैथोजेंस के फॉर्म में भी काम आती हैं। And the best thing is, इस पॉइंट को नोट करेंगे सारे बच्चे, citrus canker, citrus canker word को याद करें, अभी के अभी याद करें, इस वर्ड को अभी के अभी याद करें बच्चों। Citrus canker is a bacterial disease, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। देखने में कई बार लगता है कि क्योंकि सिट्रस में मैक्सिमम फंगल डिजीज लगती हैं, क्वेश्चन पूछ लेंगे citrus which of the following is not a bacterial disease, बोल देंगे स्मट, सिट्रस कैंकर, टिटनस और कॉलेरा। तो वहां पर smut will be the answer, क्योंकि वो फिर फंगस की डिजीज है। सिट्रस कैंकर और ये सब चीजें बैक्टीरियल डिजीज हैं। ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली आपके सामने परोसे जाते हैं। अगर मेरी बातों को फील कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो, तो मार्क this. जो भी पॉइंट अच्छा लगे, सर ये चीज अच्छी बताई, ध्यान नहीं दिया था, mark this right now, right now, ये तुम्हारी ड्यूटी है। एंड बच्चों, जब अभी एमसीक्यूज की शुरुआत करेंगे ना डेली बेसिस पर, तो ये तुम्हारी ड्यूटी बन जाती है, तुम्हारी ड्यूटी बन जाती है कि पॉसिबिलिटीज़ को बेहतरीन करो सिलेक्शन के, पॉसिबिलिटीज़ को बहुत ही बेहतरीन करो ताकि हम सिलेक्शन अच्छे से अच्छा करें। ठीक है, चलो अगली बात करते हैं। ये कहानी आपको समझ में आ गई। ये देख रहे हो, एक सिंपल डिवाइडिंग बैक्टीरिया है जिसमें डीएनए इधर से उधर, सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं। आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि बैक्टीरिया कैसे डिवाइड कर रहा है, तो आपको डायग्राम में दिख ही रहा है 2.3 में एक बात। और दूसरा question, bacteria divide in unfavourable condition as they produce spore. During unfavourable condition they produce spore. They also reproduce by short of sexual reproduction of adopting primitive type of DNA transfer. इसको बोलते हैं क्या? Conjugation. Primitive type of DNA transfer, conjugation. तो बैक्टीरिया के अंदर कॉन्जुगेशन होता है, ये वर्ड नहीं लिखा लेकिन इसको एक्सप्लेन जरूर किया है कि सेक्सुअल मेथड जैसा ही कुछ बैक्टीरिया के अंदर क्या होता है, you have to write conjugation. और simple fission unfavourable condition, unfavourable condition में स्पोर फॉर्मेशन। मुझे लगता है तीनों ही पॉइंट तुमको समझ में आ रहे हैं। कुछ भी अभी तक पूछना है बच्चों तो you can ask me right now, immediately, अभी के अभी पूछ लो। मैं पानी पी लेता हूं। डन।
अगली बात करते हैं, इसी बैक्टीरिया मोनेरा के अंदर ही एक और को क्लासिफाई किया जाता है, बट उसमें सेल वॉल है ही नहीं, बाकी सारे फीचर बैक्टीरिया के, सारे फीचर बैक्टीरिया के एक्स, क्योंकि मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेली नहीं है, फिजन से डिवाइड करता है, वो सारी मतलब न्यूक्लियोइड है, है ना, मतलब न्यूक्लियस नहीं न्यूक्लियोइड है, सारे फीचर बैक्टीरिया के, बट उसमें मेम्ब्रेन बाउंड वो सेल वॉल नहीं है, उसको बोलते हैं माइकोप्लाज्मा। अगर मैं थोड़ी सी अपनी ज्ञान वाली बातें बताऊं तो जोकर ऑफ प्लांट किंगडम बोलते थे इसको, है ना, जोकर ऑफ प्लांट किंगडम। और इसको मतलब मॉलिक्यूल्स बोलते थे, ऐसे ऐसे कई नाम हैं, हम उस पर नहीं जाएंगे, हम सिर्फ NCERT की रीडिंग लगाएंगे। They completely lack cell wall, first point बच्चों। दूसरी बात, स्मॉलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये सब पॉइंट्स में नोट करोगे। They can survive without oxygen, अभी क्वेश्चंस की झड़ झड़ी लगा दूंगा, है ना। और ये हमेशा एनिमल और प्लांट को पैथोजेनिक के फॉर्म में कई बार नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। तो क्या वन टू थ्री फोर फाइव ये पांच पॉइंट लिख सकते हो? कभी भी पैराग्राफ में मत लिखो, आज भी नोट्स बनाना शुरू करोगे तो अगले अड़तीस दिनों में अड़तीस चैप्टर तुम्हारे तैयार हो जाएंगे। डेली का एक चैप्टर अच्छे से तैयार करो और मेरे एमसीक्यूज जाकर सॉल्व करो, मेरे एमसीक्यूज सॉल्व कर लो। सर कैसे मिलेंगे? मैं सुबह आठ बजे एक चैप्टर वाइज टेस्ट करता हूं, स्पेशल क्लास अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर आ जाओ, और रात में दस बजे एक फुल लेंथ टेस्ट करता हूं सिर्फ तुम्हारे लिए, उस पर भी आ जाओ। दोनों की पॉसिबिलिटी बेहतरीन है। अब फायदा क्या होगा सर, जो हो गए हैं वो भी देखने हैं तो, तो मेरी प्रोफाइल पर जाओ, मुझे सर्च करो अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पर Anurag Tiwari के नाम से। And the best thing is, क्या होगा फायदा उसका, मैंने हमेशा सीरीज में ही लेक्चर्स लिए हैं, पहला चैप्टर फिर दूसरा चैप्टर फिर उसके प्योर NCERT बेस्ड एमसीक्यूज हैं। उठाओ, देखो रिकॉर्डेड लेक्चर्स को, देखो वहां से पीडीएफ डाउनलोड करो, आंसर्स डाउनलोड करो, सॉल्व करो, चैप्टर पढ़ो, एमसीक्यूज करो, चैप्टर करो, एमसीक्यूज करो, तुम्हारी ड्यूटी। अगली बात, तो यहां देखो cell wall is absent in 2015 का क्वेश्चन आ गया, मार्क this thing 2015, कोई दिक्कत। Which among the following smallest cell define है ना, लेकिन 2017 है ना, ये ये वाला। और बात कर लें, है ना, कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है। चलो ये you bacteria ये दोबारा शायद आ गया है ना। हाँ, माइकोप्लाज्मा इसमें से किस चीज पर है ना, तो प्लियोमॉर्फिक मतलब they can change their shape. ये NCERT में अब नहीं मेंशन है, पहले चीजें थी तो आंसर क्वेश्चन आते थे 2007 का क्वेश्चन। चेंज शेप, दूसरा, they can cause disease in plants, और इसका एक एग्जांपल है पीपीएलओ। तो ये तीनों बातें सही हैं, ये बात गलत हो। इसमें से सिर्फ एक ही बात NCERT में अभी लिखी हुई है, बाकी नहीं लिखी, but still you have to remember this, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Number of organic compound can be decomposed by, तो इसमें सिर्फ एक ही है जो कीमोऑटोट्रॉप्स के फॉर्म में है, कीमोलिथोट्रॉप्स की बात कर रहे हैं। मोनेरा वाले पार्ट हो गए, ये आपको पता है, ये भी मोनेरा का ही एग्जाम्पल है, तो आपको पता चल गया। आर्की बैक्टीरिया का क्वेश्चन, ये बैक्टीरिया का क्वेश्चन, ये सब कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, देख रहे हो कितनी पॉसिबिलिटीज। अब ये क्वेश्चन आया था ट्रांसडक्शन का, transfer of some gene from one bacteria to another, 2002 है ना, मैंने जो मार्क करवाया। लाइन लिखी है लेकिन एक्सप्लेन नहीं किया, लोग कह रहे हैं जी आउट ऑफ सिलेबस है, यहाँ लिखेंगे 2002 है ना। ऐसी पॉसिबिलिटीज को समझना है एक से दूसरे में, है ना, बातें समझ पा रहे हैं? हाँ, तो अब इस चीज को समझेंगे। वो वो कॉन्जुगेशन था, यहाँ वायरस हो गया तो ये फिर आपका ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक चला गया, हालांकि यहां से भी पूछा जा सकता है, बट ये ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक चला गया जहां पर ट्रांसडक्शन वर्ड यूज कर रहे हैं ना, है ना, वायरस टू बैक्टीरिया, आप इसको पॉइंट में नोट करो तो उसको बैक्टीरिया है ना, तो उसको ट्रांसडक्शन, वो कॉन्जुगेशन बैक्टीरिया के अंदर। तो ये आपका बायोटेक वाले चैप्टर का पार्ट हो गया जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाते हैं, तो यहाँ पूछ लिया तो यहाँ भी डाल दिया, ठीक है। चलो भाई, हमने मोनेरा डन कर लिया काफ़ी अच्छे से, हमने मुझे लगता है फिफ्टी सिक्स मिनट हो चुके हैं कहने को, बट एक घंटे लगभग, बट मोनेरा अच्छे से हो गया। प्रोटेस्टा भी थोड़ा सा बड़ा है, अच्छा अच्छे से हो जाएगा, don't worry. Kingdom protista की जब मैं बात करूं तो सबसे अच्छी चीज़ ये है बच्चों कि सिंगल सेल यूकैरियोटिक क्या है, पहली बात, it is nothing but right. इनकी बाउंड्रीज अच्छे से डिफाइन नहीं कि इसमें सिर्फ कैसे ऑर्गेनिज्म मिलते हैं, सबसे ज़्यादा वैरायटी वर्सेटाइल वाली बातें हैं। इसमें फोटोसिंथेटिक भी बोलते हैं, है ना, इसको अलग अलग फॉर्म में। अब इसमें आते क्या क्या चीज़ें, chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds और प्रोटोजोन्स। तो ये पांच चीज़ें यहाँ पर आती हैं जो प्रोटिस्टा में यहाँ पर की जाती हैं। अच्छा, इस बात को समझना, प्रोटिस्टा मेनली कहाँ पर मिलते हैं? They are mainly found in aquatic. दूसरा, it is link between plant, animal and fungi, very important. Monera के बाद प्रोटिस्टा है, प्रोटिस्टा के बाद link with plant, animal and fungus. Fungus से कौन लिंक कर रहा है? Slime mould. Plant से कौन लिंक कर रहा है? तो ये जो क्राइजोफाइट्स और ये जो यूग्लिनोइड्स की बात करें, फोटोसिंथेटिक ना, डायनोफ्लैजिलेट्स। एनिमल से कौन? तो प्रोटोजोआ। एक दूसरी चीज, कुछ के पास सिलिया है, कुछ के पास फ्लैजिला है। They reproduce asexually and sexually, है ना, और कभी कभी सेल फ्यूजन भी करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन पूछा है, Protista have membrane bound nucleoprotein lying in, तो ये सीधे दो हज़ार नाइनटीन फोर्टीन, नाइनटीन नाइनटी फोर का क्वेश्चन आ गया, ऐसे जनरल डाल दिया। सिंगल सेल यूकैरियोट, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आता, सिंगल सेल यूकैरियोट्स, है ना। अब सबसे पहली बात करते हैं क्राइजोफाइट्स की। सबसे पहली बात करते हैं क्राइजोफाइट्स की। आप टॉपिक पढ़ो और उसके क्वेश्चंस मिलते जाएं तो मुझे लगता है बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन बन जाता है बच्चों की पढ़ाई करने का ना, समझ रहे हो, समझो थोड़ा सा और। These group include diatoms and desmids, इसका मतलब इसका दो पार्ट हो गए। और डेस्माइड्स का ही दूसरा नाम होता है गोल्डन एल्गी। क्या वर्ड यूज किया, गोल्डन एल्गी, याद रखें। They are found in fresh water as well as marine water, दोनों ही जगहों पर मिल रहे हैं। कुछ माइक्रोस्कोपिक है, उनको प्लैंकटॉन बोला, और ये पानी में पैसिवली फ्लोट करते हैं, मतलब इनके अंदर खुद एनर्जी नहीं, जहां जाएगी वाटर करंट वहां फ्लोट कर रहे हैं, बिल्कुल clear. Most of them are photosynthetic, है ना, most of them are photosynthetic, जो इनकी बात करेंगे। अच्छा, दूसरी चीज, एक बात को समझें, ये वर्ड दिया हुआ है सोप बॉक्स, तो जितने भी है ना डायटम्स होते हैं, इनका जो शेल होता है वो ऐसा होता है, ये एक सोप बॉक्स की तरह अटैच्ड होते हैं। ये थोड़ा सा जब मैं क्लास में पढ़ाता हूँ तो एक्सप्लेन करता हूँ, अभी सिर्फ हम NCERT की बात कर रहे हैं इसलिए बहुत डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं ना, कहानी को समझेंगे। हाँ ठीक है, हाँ इसको बोलते हैं एपिथीका, ठीक है ना, इसको क्या बोलते हैं बच्चों, इसको बोलते हैं क्या, हाइपोथीका। तो ये हमेशा सोप बॉक्स की तरह आपस में अटैच होते हैं, डायटम्स याद करो। Overlapping shells are known as, है ना। अच्छा, जब अच्छा ये बने किससे होते हैं, इनके ऊपर एक सिलिका की लेयर होती है बच्चों, सिलिका एक हार्ड चीज होती है, सिलिका की लेयर होती है, नोट कर लो। तो जैसे ही ये डेड होते हैं इनकी सेल वॉल डिपॉजिट हो जाती है वहीं पर, वहीं पर, वहीं पर, और उस एक्यूमुलेशन से पूरा पूरा वो एरिया बिलियंस ऑफ डायटम्स की डेड बॉडी पड़ी हुई है, सेल वॉल पड़े हैं। That hard area is known as diatomaceous earth. तो the, the floor of that area, that pond या दैट, uh, सी ओशन, वो थोड़ा हार्ड रहता है, आपको लगता है जैसे कुछ पत्थर सा है वहां पर, है ना। अब इसकी ग्रिटीनेस, इसकी जो हार्डनेस होती है उसको हम यूज कहाँ करते हैं, पॉलिशिंग इंडस्ट्री में, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल में यूज करते हैं इसी ग्रिटीनेस को, सिलिका वाली प्रॉपर्टी को सिरप में यूज करते हैं, ठीक है।
And the best thing is, यहाँ पर दो तीन पॉइंट्स जो आपको स्पेशली याद रखने बच्चों, मैं हाईलाइटर यूज कर रहा हूँ सुनना। They are the chief producer of the ocean, मतलब सबसे ज्यादा फोटोसिंथेसिस करके बायोमास डेवलप करने वाला कौन होता है? Chrysophytes स्पेशली। सो बॉक्स आपको याद करना है, डायटमिशियस अर्थ याद करने हैं बच्चों, ये वर्ड याद रखना है, बहुत बार पूछा गया है, किस चीज में इस्तेमाल हो रहा है ये भी पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है। टिप्स पर चीजों को याद रखो and you will feel wonderful, right, कि तुमको सब कुछ आता है क्योंकि तुमने कन्फाइंड और एग्जैक्ट पढ़ा है, फालतू की बकवास नहीं पढ़ी। पहली बात, क्वेश्चन देखो कितना बेहतरीन, क्योंकि मुझे पसंद है कि उस लाइन की वैल्यू आपको समझाऊं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के थ्रू। 2010 के बाद ऐसा कोई ही क्वेश्चन गया होगा इक्का दुक्का जो आउट ऑफ सिलेबस है। एटलीस्ट इतना तो है कि तुमको neet में सेलेक्ट कर दिया जाए। अब आपसे बोला जाए 360 में 340 आप कंफर्म पा जाओगे, अगर प्योर NCERT पढ़ लो 350 कंफर्म पा जाओगे, तो क्या तुम फालतू के इधर उधर मुंह मारने जाओगे क्या? मत करना, मत करना, right. Which of the following organism are known as chief producer of the ocean? 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था। मेरा बड़ा मन कर रहा है यहाँ 2018 लिखता हूं, तुम भी ऐसे कर सकते हो। Overlapping shell which fit together 2015 में पूछा गया था, है ना। ये लाइन किसी को नहीं पता कौन सी लाइन कब पूछ ली जाए, 2015 में पूछा गया। ऐसे मार्क करके फील करो, तुम्हारे सामने बात कर रहा हूं, है ना। ये बातें समझ पा रहे हो। अगली बात डाइनोफ्लैजिलेट्स की बात। डाइनो मतलब दो, दो फ्लैजिला जिसमें होते हैं उसको बोलते हैं dinoflagellates. And the best thing is what, mostly marine, photosynthetic, mostly marine and what, photosynthetic. They appear yellow, green, brown, blue, red, depend करता है उसके अंदर कौन सी पिगमेंट है। अच्छी बात यह कि इनकी जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज से बनी होती है, outer most, and most of them have two flagella, most of them have two flagella. अच्छी बात यह कि एक फ्लैजिला लॉन्गिट्यूडनल होता है, एक ट्रांसवर्स होता है। निकलता कहां से है? जो यहां पर आप डायग्राम अभी देखोगे ये, तो ये सेलुलोसिक प्लेट है, देख रहे हो, छोटी छोटी प्लेट है, मतलब अगर ऐसी की बात करें ऐसा सा होता है, ठीक। तो इसमें छोटी छोटी सेलुलोज की प्लेट्स होती हैं जिनको कवर करता है, और इस प्लेट के बीच में जो फरो है वहीं से ये निकलता है, ठीक है ना। एक ट्रांसवर्स और एक लॉन्गिट्यूडनल 90 डिग्री के स्टाइल। अच्छा, ये सेलुलोसिक प्लेट होता है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता रहा हूं, नहीं हमारे काम का। तो बिल्कुल आर्मी वाले नहीं जैसे अपने ऊपर ढाल लगा के चलते हैं, they are also known as armoured protista, also known as आर्मर्ड प्रोटिस्टा। तो ये देख रहे हो ना, तो कहां से निकलते हैं? Furrow between wall plates. अच्छा, कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि ये अपने कलर अलग अलग होते हैं ना इनके। जो रेड है डायनोफ्लैजिलेट्स उसका एग्जांपल गॉनिलेक्स आपको याद करना है। Gonyaulax are the red dinoflagellates. और वो इतनी जल्दी डिवाइड करता है ओशन में, है ना, तो रेड कलर का दिखता है, and that's why red tide. आपसे क्वेश्चन क्या पूछते हैं? Red tide is caused due to, है ना, rapid multiplication of Gonyaulax, this will be your answer, है ना। एक और अच्छी चीज क्या कि यही गॉनिलेक्स क्या करता है, एक टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जिससे मैराइन एनिमल्स और जो फिशेज होते हैं वो उसको खाते ही मर जाते हैं। तो अपने अंदर एक डिफेंस कैपेबिलिटीज बनाकर रखता है। जरा क्वेश्चन देखें, क्या ये क्वेश्चन हम याद कर सकते हैं प्रोटिस्टा का? लिखना चाहें तो हम लिख भी सकते हैं, ऐसा कुछ है नहीं कि बहुत लॉजिकल बातें हैं। आया ना, आया ना? कब का क्वेश्चन था ये? हाँ जी, कब का क्वेश्चन था? 2016 का क्वेश्चन था, लिख सकते हैं। अच्छा, अगली बात करते हैं, युगलिना की बात करते हैं। युगलिनॉइड्स बोलते हैं इसको ना बच्चों, युगलिनॉइड्स बोलते हैं। ये majority of the fresh water में मिलते हैं और स्टेगनेंट वाटर, रुका हुआ, ठहरा हुआ पानी, यहां लिख लो ठहरा ऑब्लिक रुका हुआ, डन है। अच्छा, इनके पास सेल वॉल तो नहीं होती, बट उसकी जगह पर प्रोटीन की रिच लेयर होती है, उसको क्या बोलते हैं बच्चों? प्रोटीन रिच लेयर होती है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं पेलिकल। उसके लिए वर्ड क्या यूज करते हैं? पेलिकल। और जिसकी वजह से इसकी बॉडी बड़ी फ्लेक्सिबल होती है। तो flexibility of euglenoid is mainly due to, कल को क्वेश्चन आ जाए तो तुमको क्या करना हो, मेरे साथ NCERT रीडिंग करो ना, है ना, मेरे साथ NCERT रीडिंग करो, बिल्कुल सिस्टमेटिक। ये चीजें आपको लिखनी पड़ेगी। They have to flagella, है ना, एक बड़ा होता है, one short and one long, एक छोटा और एक बड़ा। एक अच्छी बात यह कि in presence of sunlight they are photosynthetic, बातें समझ पा रहे हैं। और जैसे ही लाइट नहीं होती दे बिहेव लाइक हेटेरोट्रॉफ्स, और जो स्मॉलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको खा जाते हैं। प्रेडेटर, प्रेडेटर मतलब शिकारी, है ना। एक अच्छी बात यह कि इनका भी पिगमेंट हायर प्लांट्स की तरह सेम होता है। हायर प्लांट्स में कौन सा होता है? Chlorophyll A. Example में युगलिना याद रखेंगे, एक एग्जाम्पल क्या है? युगलिना, ये देख रहे हो।
एक छोटा एक बड़ा, एक छोटा और एक बड़ा फ्लैजेला, वर्ड को याद रखेंगे। अब काम की बात यह कि हम स्लाइम मोल्ड पर जंप कर लेते हैं, है ना, स्लाइम मोल्ड पर जंप कर लेते हैं। स्लाइम मोल्ड्स कैसे हैं? अभी तक जैसे फोटोसिंथेटिक की बात आ रही थी, ये सेप्रोफिटिक है, मतलब स्पेशली जितने भी डिकम्पोजर्स हैं यूनिसेलुलर वो इसमें आएंगे, है ना। किस पर डिपेंड रहते हैं? जो भी डिकेइंग ट्विग्स हैं, लकड़ियां हैं, लीफ हैं, उनको खा जाते हैं। और सुटेबल कंडीशन में, जब भी सुटेबल कंडीशन होगी तो बहुत से छोटे छोटे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म मिलकर, यूनिसेलुलर स्लाइम मोल्ड मिलकर एक बड़ा सा क्लब बनाएंगे, एग्रीगेशन बनाएंगे, छोटे छोटे सेल्स। ये सारे स्लाइम मोल्ड्स हैं और सारे मिल जाएंगे ना, सब मिल गए एकदम, तो एक बड़ा एरिया बना लेंगे, that is called as plasmodium. ये प्लाज्मोडियम इसलिए वो उस प्लाज्मोडियम से मलेरिया वाले से अलग है क्योंकि ये इटैलिक्स में नहीं लिखा है, वो इटैलिक्स में लिखा होता है कर्शू स्टाइल। तो यहां से समझ जाना। और ये कब बनता है? सुटेबल कंडीशन में एग्रीगेशन बनता है और वो कई फीट तक ग्रो कर जाता है। और अनफेवरेबल कंडीशन में, है ना, अनफेवरेबल कंडीशन में ये अपने ऊपर पोर्स बनाते हैं, है ना, जिसके पास प्रॉपर वॉल वगैरह होती हैं। और इस अनफेवरेबल कंडीशन में ना, ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन ये स्पोर्स बनाते हैं और उसको क्या बोलते हैं? स्यूडोप्लाज्मोडियम। यहां नहीं लिखा, ठीक है ना, इसको क्या बोला बच्चों? स्यूडोप्लाज्मोडियम। एडवर्स कंडीशन तक वो, मतलब जब तक एडवर्स कंडीशन रहेगी तब तक वो सर्वाइव कर जाएंगे। जब भी इनके, अच्छा स्पोर्स क्या करते हैं, स्पोर्स को ये एयर के थ्रू डिस्पर्स कर देते हैं। Spores are dispersed by air current. ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है, कल को पूछ लिया जाए। तो हर पॉइंट को बहुत सिस्टमैटिक याद करो, पॉसिबिलिटीज बनाओ। मैंने आपकी NCERT को सिंप्लीफाइड कर दिया है and we call it as NCERT simplified. छोटे छोटे पैराग्राफ को कट किया ताकि कंसेप्ट समझो, बड़े बड़े से बोर ना हो। क्वेश्चन देखो, इसमें से स्लाइम मोल्ड कौन सा है, ये आउट ऑफ सिलेबस बातें थी, लेकिन अगेन मैं चाहता हूं 2007 है ना, तब तक चेंज थी, तब बुक चेंज थी, बट मैं चाहता हूं कि इन चीज़ों को आप याद कर पाओ। तो ये स्लाइम मोल्ड है ना, बहुत दूर तक फैला हुआ है, उसको बोला क्या? प्लाज्मोडियम, मतलब उस फेज को बोलते हैं प्लाज्मोडियम फेज, ठीक है ना। अच्छा, प्रोटोजोआ की बात करें तो ये हेटरोट्रॉप्स होते हैं, कभी कभी प्रेडेटर, कभी कभी पैरासाइट्स की तरह जिंदा रहते हैं। और इसमें चार मेजर ग्रुप हैं। पहला अमीबॉइड, और अमीबॉइड अमीबा के शेप के होते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा हुआ है कि किसके पास डाइमॉर्फिक है, तो पैरामीशियम वगैरह की बात हो रही है। सुनो मेरी बात, ये अपने इनके पास स्यूडोपोडिया होते हैं जिसको आप फॉल्स फीट बोलते हो, जैसे कि अमीबा में। एक खास बात क्या होती है बच्चों, बहुत ही ध्यान से समझना, बहुत ही खास बात, सुनना सुनना। हाँ, इनका जो मेराइन फॉर्म होता है, कौन, इनका जो मेराइन फॉर्म होता है, जितने भी आपके ये है ना अमीबा होते हैं, उनके अंदर शिलिका की सेल होती है, है ना? देख रहे हो पॉसिबिलिटीज, अमीबॉइड वाले, अमीबॉइड जितने भी होते हैं, एंड उसके एग्जाम्पल में कुछ है जैसे एंट अमीबा, जितने भी अमीबॉइड हैं उनके अगर वो मेराइन फॉर्म है तो they have सिल्केशियस शेल बाहर बाहर। सेकंड की बात करें बच्चों, सेकंड की बात करें तो हम बात करते हैं, इसको बोलते हैं फ्लैजिला, फ्लैजिलेटेड, जिसमें flagella as a locomotory organ हो। कभी कोई पूछे ना कि प्रोटिस्टा को किस बेस पर क्लासिफाई किया गया है, तो आंसर क्या लिखना होगा पता है? लिखोगे आंसर कि मेन बेस है लोकोमोटरी ऑर्गन, ठीक है, किसी में सूडोपोडिया है, किसी में फ्लैजिला है, किसी में सिलिया है, ठीक, तो they have flagella, first point. बाकी पॉइंट तुम्हारे सामने। और इसका जो पैरासिटिक फॉर्म है, जैसे फ्री लिविंग तो है ही है, साथ में पैरासिटिक भी हो सकता है। जो पैरासिटिक फॉर्म है वो ट्रिपेनोसोमा, ये डिजीज है, है ना, स्लीपिंग सिकनेस बोलते हो ना इसको, sleeping sickness, they will cause this as well, है ना, ये इसको कॉज कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखो, ट्रिपेनोसोमा किस क्लास से, जू फ्लैजिलेटा। सीधा सा क्वेश्चन, बहुत पुराने टाइम में आया था तब तो बुक भी अपनी डिफरेंट थी, फिर भी इतना सेम क्वेश्चन आ गया। हालांकि अब ये सब नहीं पढ़ते हम इतने डीप में, है ना, सार्कोडीना वगैरह, बट जू फ्लैजिलेटा। अच्छा दूसरी चीज, pseudopodia are the locomotory and feeding structure of sporozoans, ये रॉन्ग हो गया ना, स्पोरोजोन का तो नहीं, स्पोरोजोन्स में तो स्पोर बनते हैं, ये pseudopodia is the amoeboid protozoan का स्ट्रक्चर। एक ये देखो, हमने अभी तक कितना देख लिया, दो यहां देख लिया और यहां दो देख लेते हैं और। Ciliated protozoans third one and this one is fourth, है ना, third and this one is fourth. Her line पे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ध्यान से देखो। सिलिएटेड में क्या है, है ना, इनके पास क्या है, थाउजेंड्स ऑफ सिलिया है इनके पास। बस पॉइंट की बात याद करो, काम बन जाएगा। इनसे बेस्ड प्योर NCERT के न्यूमेरिकल्स जो एमसीक्यूज हैं वो मेरे स्पेशल क्लास में मिल जाएंगे। ये कर लो, PYQs जो करवा रहा हूँ वो कर लो, और मेरे स्पेशल क्लास के क्वेश्चन सॉल्व कर लो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना।
They have cavity और उसको हम क्या बोलते हैं, ग्यूलेट, जिसके अंदर ये फूड इंगल्फ करते हैं, है ना। अच्छा, इस बात को समझना, सिलिया के अंदर एक प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट होता है जिसकी वजह से मूवमेंट कर पाते हैं और फूड को अंदर डाल पाते हैं ग्यूलेट के अंदर, इनटू द ग्यूलेट। एग्जाम्पल में पैरामीशियम याद रखेंगे, एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पोरोजोन्स जैसे मलेरियल पैरासाइट, प्लाज्मोडियम जिसको आप बोलते हो, लेकिन देखो ये इटैलिक्स में लिखा हुआ है। इनको स्पोरोजोन बोलने का जो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है बच्चों वो ये है कि लाइफ में कभी ना कभी ये अपनी अंदर स्पोर्स बनाते हैं। लाइफ में कभी ना कभी ये अपने अंदर बच्चों स्पोर्स बनाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक। एक बात। अच्छा जी, अगली चीज, आ, मलेरिया वगैरह यहां से कॉज होते हैं, इन्फेक्शियस स्पोर लाइक स्टेज है ना, स्पोर लाइक स्टेज है, that's why sporozoan, that's it. आपको ये दिख रहा है। अब ये आपका थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन है, बट स्टिल मैं चाहता हूं इसको एक बार सॉल्व कर लें हम। क्या, एक पैरामीशियम, इसमें दो तरह का न्यूक्लियस होता है, एक माइक्रो न्यूक्लियस और एक मैक्रो न्यूक्लियस। बगल वाले को ट्रांसफर कर देता है, है ना। Genetic information of the paramecium is contained in, तो जो छोटा वाला न्यूक्लियस है ना, इसके अंदर जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है। ये एक एडिशनल नॉलेज है, अब नहीं आएगा, not in syllabus now, not in syllabus. But मेरा काम था क्या, आपको बता देना कि पैरामीशियम से किस तरह के क्वेश्चंस पहले भी आए हुए। अब ये तो अपने सिलेबस है, भले पुराना क्वेश्चन है कि plasmodium malarial parasite belongs to sporozoans. और बात करें अगर फंगस की, हमने प्रोटिस्टा भी निपटा दिया, हमने बच्चों प्रोटिस्टा भी निपटा दिया। द बेस्ट थिंग इज, बात करते हैं फंगस की अगर, है ना, स्पेशली हम फंगस की बात करें तो कहानियों को थोड़ा सिस्टमैटिक समझेंगे, क्योंकि बहुत सा मेजॉरिटी का पार्ट हमने ऐसे ही खत्म कर दिया, समझ पा रहे हो, मेजॉरिटी का पार्ट हमने ऐसे ही खत्म कर दिया। Now the thing is important क्या है, हाफ से ज्यादा हमने खत्म कर दिया, राइट। हम्म, तो काम की बात को समझेंगे, वन सेकेंड, काम की बात समझेंगे। फंगस क्या है, तो फंगस आपको एक चीज समझ में आना चाहिए, हेटेरोट्रॉफिक मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, एक आध एक्सेप्शंस को छोड़कर, एक आध एक्सेप्शंस को छोड़कर, है ना। सबसे अच्छी चीज ये कि मॉइस्ट ब्रेड पर भी मिलेंगे, एक रॉटन सड़े हुए फ्रूट्स पर भी मिलेंगे, है ना। आप इनको खा भी सकते हो मशरूम के फॉर्म में, लेकिन टोड स्टूल के फॉर्म में पॉइजनस भी होते हैं। टोड स्टूल बहुत पॉइजनस होता है, है ना। इनके अंदर कुछ कुछ यूनिसेलुलर भी होते हैं, इसी बहाने आपको डाटा मिल रहे हैं सब। यूनिसेलुलर फंगस का नाम बताओ, और कुछ कुछ बियर और ब्रेड भी बनाते हैं, कुछ डिजीज भी कॉज करते हैं, है ना। तो देखो फंगस आर 2013 का क्वेश्चन हेटरोट्रॉफिक, ये जो लाइन मैंने हाईलाइट की ये 2013 का क्वेश्चन बन गया। आप ऐसे हर क्वेश्चन को हाईलाइट करो, जो आउट ऑफ सिलेबस है उसको अलग से नोट कर लो, ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। अब एब्जॉर्प्टिव हेटरोट्रॉफिक नोट एग्जिबिटेड बाय 1990 में भी एक क्वेश्चन आया था, 1990 में भी ये क्वेश्चन आ गया, ठीक। ये देखो ईस्ट यूजिंग ब्रेड है ना, ये वर्ड आपको याद हो गया। ईस्ट कहाँ था भाई साहब, कब का क्वेश्चन था ये? ईस्ट 2012, ओके 2012 का क्वेश्चन आ गया। कहाँ से जो हाईलाइट कर रहा हूँ वही चीज़ तो इंपॉर्टेंट है ना, आपको देख के पता चल जाना चाहिए, है ना। अच्छा, इस पर मैंने हाईलाइट नहीं किया, ये भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने देखो मिस कर दिया। White spot on mustard leaf is due to fungus, नाम भले ना बताया लेकिन white spot on mustard leaf is due to, चार ऑप्शन दे दिए। ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाएंगे। हर लाइन को NCERT के ध्यान से पढ़ना है, फोकस करना है। अच्छा जी, कुछ एंटीबायोटिक्स भी बनाती हैं जैसे पेनिसिलिन, हर जगह मिलती हैं, कॉस्मोपॉलिटन्स की बात कर रहे हैं, और specially they prefer to go जहां पर थोड़ा सा गर्म और थोड़ा सा मॉइस्चर हो, ह्यूमिडिटी हो, है ना। अच्छा, अगली चीज, ये सब कहानियां हैं। एक्सेप्शन वाइज बात करें तो ईस्ट एक यूनिसेलुलर है, बाकी जितने भी फंगस हैं वो फिलामेंटस और साथ में मल्टी सेलुलर है। थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं हाइफी, मैंने तुमको ऑलरेडी पढ़ा रखा है। हाइफी के फॉर्म में सेप्टा और ऐसी चीजें होती हैं, हाइफी के फॉर्म में मिलते हैं। अब हाइफी जो हैं उनके नेटवर्क को बोलते हैं माइसीलियम। बहुत से ऐसे हाइफी आ जाए, बहुत से ऐसे हाइफी आ जाए तो उनको बोलते हैं माइसीलियम। अब उसके अंदर क्या होता है ध्यान से समझो। ये चीज मैंने अगर आपको पहले बताई है, हालांकि बताई है, ये हाइफी है, इस हाइफी में बहुत से न्यूक्लियस है। अच्छा, दो न्यूक्लियस के बीच में अगर एक ऐसे क्रॉस वॉल है तो इसको बोलते हैं सेप्टेट हाइफी। क्या वर्ड यूज किया बच्चों? Septate hyphae, very important. और अगर देखो न्यूक्लियस तो बहुत से रहेंगे, साइटोप्लाज्म है ना अंदर, इसको बोलेंगे ए सेप्टेट हाइफी क्योंकि सेप्टा नहीं है। लेकिन न्यूक्लियस तो बहुत ज्यादा है, न्यूक्लियस तो बहुत ज्यादा है, यस, तो इसको बोलेंगे मल्टी सेलुलर, वो मल्टी न्यूक्लियर, मल्टी न्यूक्लिएटेड। इसी के लिए वर्ड यूज किया है, है ना, सीनोसिटिक। क्या जिसमें एक से ज्यादा न्यूक्लियस होते हैं ऐसी हाइफी को हमेशा क्या बोलते हैं, सिनोसिटिक हाइफी। और ये हाइफी हमेशा विदाउट क्रॉस वॉल होते हैं, है ना, एसेप्टेट होते हैं ऑलवेज। बस यही याद रखना है। अच्छी बात यह है कि आपको ये पॉइंट स्पेशली याद रखना है, सिर्फ काइटिन से सेल वॉल नहीं बनता जैसा वहां बताया था। काइटिन के साथ में पॉलीसेकेराइड्स भी होते हैं जो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट का काम करेगा। डाटा तो एग्जैक्ट डाटा याद करो। क्वेश्चन देखेंगे, which of the following is wrong. Wrong की बात की, जिस पर भी मार्क किया अभी अभी उसी से काम बन गया। आप इसके पीछे का रिसर्च देख रहे हो बेटा, इसके पीछे का रिसर्च देख रहे हो, स्लाइड बनाने के पीछे का रिसर्च देख रहे हो। इस रिसर्च में जो समय लगा मैं दोबारा बता रहा हूं, इस एफर्ट को तुमको वेस्ट नहीं जाने देना है। कमेंट करके बताना है कि तुमको और क्या चाहिए। हालांकि हर प्रीवियस ईयर और हर पॉसिबल एमसीक्यूज को भी इसी के साथ में पैराग्राफ वाइज ऐड कर सकता हूं मैं, बट वो लेक्चर चार पांच घंटे का चला जाएगा, फिर तुम थक जाओ। इससे अच्छा तुम एमसीक्यूज करो ना मेरे जो स्पेशल क्लास में, खटाखट पंद्रह सेकंड में एक क्वेश्चन, मतलब यूं समझ लो सौ क्वेश्चन मैं घंटे भर में निपटा देता हूँ, एक सौ बीस क्वेश्चन घंटे भर में, one hour one twenty question are the like, आप जो एक घंटे में नब्बे क्वेश्चन करते हो ना neet के एग्जाम में, मैं एक सौ बीस क्वेश्चन करवा देता हूँ। आप जो पर्सनल करते हो उससे फास्ट में करवाता हूँ। तो मेरी स्पेशल क्लास में ज़रूर क्लास लाइव अटेंड करो, इंटरेक्टिव इन्वायरमेंट बनता है, कभी किसी क्वेश्चन में डाउट आ जाता है तो तुम तुरंत पूछ सकते हो। फ्री क्लासेस हैं पूरी तरह से। और सबसे अच्छी चीज़ ये कि अगर तुम पहली बार मेरी क्लासेस देखोगे, रिकॉर्डेड देख लो कोई बात नहीं, तो तुमको कोड मांगता है कई बार फ्री क्लास देखने के लिए भी। तो मेरा कोड एटी सर है, याद रख लो, मेरा कोड एटी सर है, हमेशा याद कर लो। जब भी प्लस लोगे, जब भी स्पेशल क्लास लोगे, जब भी कोई टेस्ट दोगे, कॉम्बैट दोगे, हर जगह ये एप्लीकेबल है। एटी सर, Anurag Tiwari, Anurag Tiwari किससे बनी है? अभी भी बात हो गई। क्या हम यहां लिख सकते हैं दो हज़ार सोलह? हाँ जी, ये काइटिन वाली बात भी लिख सकते हैं दो हज़ार सोलह, ये लिख सकते हैं दो हज़ार सोलह, है ना। अच्छा, इस बात को समझें, ये सेप्रोफाइट्स हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये सेप्रोफाइट्स हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि ये प्लांट और एनिमल्स पर पैरासाइट के फॉर्म में होते हैं। एंड the best thing is, सबसे अच्छी बात क्या, सिम्बायोटिक भी होते हैं, एसोसिएशन बना लेते हैं फंगस एल्गी प्लांट के साथ, एनिमल के साथ। अगर ये एल्गी के साथ में दोस्ती बनाते हैं तो लाइकेन बोलते हैं, और हायर प्लांट्स के साथ में दोस्ती बनाते हैं तो माइकोराइजा बोलते हैं। इनके बारे में सबसे लास्ट में पढ़ेंगे। हालांकि कुछ क्वेश्चंस देखो, क्वेश्चंस देखो ध्यान से। Mycorrhiza is correctly described as, क्या ये क्वेश्चन आ गया? नाइनटीन नाइंटी सिक्स लिख सकता हूं, अच्छा, लाइकेंस के बारे में कुछ पूछा है, क्वेश्चन कब का? 2004 का, 2004 लिख सकता हूँ। फील नहीं आ रही तुमको पढ़ते हुए, उसी चीज को समझते हुए। लाइकेन इंडिकेट एसिड, ये लास्ट में है ना, हालाँकि उसमें आप लिख सकते हो, है ना, ये लास्ट में। दोनों क्वेश्चन देखो, दो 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 बार पूछा गया, एक ही क्वेश्चन को घुमा घुमा के पूछा गया। पॉसिबिलिटीज आपको समझनी होंगी, है ना, पॉसिबिलिटीज आपको समझनी होंगी। लाइकेंस। अगली बात समझो, इसी फंगस में कुछ और नई बातें समझेंगे। जो भी रिप्रोडक्शन है फंगस में, और अगर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हो रहा है, ये अपने आप में क्वेश्चन है, तो फ्रेगमेंटेशन, फिजन और budding. Reproduction in fungus is done, vegetative reproduction in fungus is done by, ये तीन ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन ऑल। ये which of the following is not a mean of vegetative reproduction, और उसमें फोर्थ में दे देगा कोनिडिया। तो कोनिडिया क्या है? एसेक्सुअल स्पोर फॉर्म, है ना। अब ये जो जूस्पोर, जूस्पोर है ये मोटाइल है, है ना, कोनिडिया एक्सोस्पोर है, बॉडी के बाहर से बनता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखना। तो एसेक्सुअल स्पोर का एग्जांपल 1 2 3, ठीक है। सेक्सुअल स्पोर का मतलब वो जाइगोट बना, उसके बाद उसमें स्पोर्स डेवलप हो गए। ऊस्पोर, एस्कोस्पोर एंड बैसिडियोस्पोर, ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है। दो पॉइंट बन रहे हैं बच्चों, ध्यान से समझें। तीन पॉइंट्स। पहला पॉइंट यहां पर क्या हो गया, ये पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट, तीसरा पॉइंट। पहला क्या, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे होता है, दूसरा एसेक्सुअल स्पोर कैसे बनता है, और तीसरा क्या, सेक्सुअल स्पोर्स कैसे बनते हैं। ये तीन पॉइंट्स आपके टिप्स पर नोट्स में चले जाने चाहिए अभी के अभी। क्वेश्चन भी दिखा दूँगा अभी। The various spore are produced distinct structure called as fruiting bodies. एक चौथा वर्ड आ गया, spores are formed on. Question क्या आया, spores are formed on. Question अगर ऐसे पूछते हैं तो तुम आंसर दे सकते हो बहुत आसानी से, बहुत सिंपल, बहुत आसान। और सेक्सुअल साइकिल में हमारे पास तीन स्टेप्स होते हैं। पहला, fusion of protoplasm between two motile, है ना। सबसे पहले क्या होगा, दो गैमीट आपस में फ्यूज हुए, है ना, इसको बोलते हैं प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी से क्या हुआ, आपस में जुड़ गए। अब इस कंडीशन को बोलते हैं डाई कैरियन स्टेज। हर एक में नहीं होता, किसी किसी में होता है dikaryon stage. Second step में अब इन दोनों के न्यूक्लियस आपस में जुड़ेंगे, इसको बोलते हैं कैरियोगैमी। इसको प्लाज्मोगैमी क्योंकि इसके साइटोप्लाज्म प्लाज्मा जुड़े। सेकंड वन is, ये प्लाज्मोगैमी था ना, इसको बोला क्या? कैरियोगैमी। क्या वर्ड यूज किया बच्चों? कैरियोगैमी। और फिर लास्ट में इनके अंदर मियोसिस हो गई और ये जाइगोट बना लिया, जाइगोट के अंदर फर्दर मियोसिस बनाकर क्या बना लिया? हैप्लॉइड स्पोर्स, स्पोर वो भी हैप्लॉइड। क्या ये सीक्वेंस समझ पा रहे हो? तो देर आर थ्री स्टेप्स और सीक्वेंस भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले प्लाज्मोगैमी, फिर कैरियोगैमी, फिर जाइगोट बना, फिर मियोसिस हुआ उसके, फिर जाइगोट बना, फिर उसके अंदर बच्चों मियोसिस हुआ। तो ये कुछ चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। मुझे लगता है इतनी चीज़ों से आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही है, कहानियां बिल्कुल अच्छे से चल रही हैं, राइट? बिल्कुल क्लियर। तो अब इस बात को समझेंगे, हमने वेजिटेटिव समझा, एसेक्सुअल स्पोर्स समझे और सेक्सुअल स्पोर्स समझे, बट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब भी होगा तो दो हाइफी आपस में जुड़ेंगे, टू हैप्लॉइड हाइफी है ना, जो कि वो है वो आपस में आएंगे, फ्यूज हो जाएंगे और उसकी वजह से वो डिप्लॉइड हाइफी बन जाएंगे या डिप्लॉइड सेल्स बना लेंगे, है ना। बात समझ पा रहे हैं? और मैंने बताया ना, दोनों आपस में जब जुड़ेंगे तो एक स्टेज बनाते हैं, उसको बोलते हैं डाई कैरियन स्टेज, क्योंकि एक सेल में वहां पर दो न्यूक्लियस हैं और ऐसा सिर्फ किस में होता है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानना जरूरी है। Ascomycetes and basidiomycetes have only dikaryotic stage. ये बातें आपको याद होनी चाहिए, ये बातें आपको टिप्स पर याद होनी चाहिए बिना किसी कंफ्यूजन, ठीक। Dikaryon stage found only in one A B both, समझ गए ना, एस्को एंड बेसिडियोमाइसिटीज। अच्छा, डाइकैरियन में क्या होता है, है ना, बाकी आपको समझ में आ ही गई कहानियां। डाइकैरियन, इस फेज को बोलते हैं डाइकैरियोफेज। वर्ड क्या यूज किया? डाइकैरियोफेज। एक पेरेंटल न्यूक्लियाई और आपस में डिप्लॉइड बना लेते हैं और उससे फर्दर मियोसिस से स्पोर्स फॉर्म कर लेते हैं। उससे रिडक्शनल डिवीजन मतलब मियोसिस हुआ और फिर they will form haploid spore, they will form what? Haploid spore. बिल्कुल क्लियर फॉर्म में याद करना। मेरे साथ रीडिंग करो ना बच्चों, मेरे साथ रीडिंग लगाओ, तुमको खुद अच्छा लगेगा। एक होता है खुद ही लगे पड़े हुए हैं, समझ में नहीं आ रहा, एक होता है सर पढ़ा रहे हैं, बस सुनते जाओ। जब जब भी इस चैप्टर को पढ़ना हो इस पर आ जाओ, इस वीडियो पर आ जाओ, दोबारा सुनकर चले जाओ, इसी बहाने PYQs भी रेडी हो जाएंगे। और मेरे साथ मार्क कर लो, पीडीएफ का वेट मत करो, सर आपने पीडीएफ नहीं भेजा, सर आपने ये नहीं किया, तुम क्या कर रहे हो, समझ रहे हो मेरी बात? लगे हाथ मार्क करो, ये भी कर सकते हो, तुमको जरूरत ही नहीं पड़ेगी पीडीएफ की। ये बुक तुम्हारे पास है, ये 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 चार चीजें तुम हाईलाइट कर लो, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स लिखने जो तुमको समझ में आए हैं एक्स्ट्रा यहीं पर लिख डालो, जो पी जो एमसीक्यूज करवा रहा हूं वो भी मार्क करके लिख लो कब क्वेश्चन आया था, बस काम खत्म, डिपेंडेंसी नहीं रखे। अच्छा, अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जितने भी फंगस हैं, है ना, जितने भी फंगस हैं उनको कितनी क्लासेस में डिफाइन किया था और कि, किस बेसिस पर। तो what are the basis of fungal classification, ध्यान से सुनना। मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम पहला, मोड ऑफ स्पोर फॉर्मेशन तीसरा, फ्रूटिंग बॉडीज चौथा, है ना। ये जो चीजें हैं ना, ये तीन चीजें specially they form the basis of division of the kingdom classification to various classes. सबसे पहले क्लास फाइकोमाइसिटीज, सबसे पहले क्लास बच्चों क्या बोलेंगे, phycomycetes. Very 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 important. क्या हो रहा है यहां पर, जितने भी फाइकोमाइसिटीज हैं या तो ये एक्वेटिक हैबिटेट में मिलेंगे बच्चों, या डिकेइंग वुड जो है वहां पर मिल रहे हैं, या कभी-कभी तो ये ऑब्लिक पैरासाइट के फॉर्म में, ऑब्लिगेट पैरासाइट के फॉर्म में प्लांट में मिलते हैं। ठीक, माइसीलियम हमेशा इसका कैसा होता है, एसेप्टेट और सिनोसिटिक, मतलब उसमें क्रॉस वॉल नहीं है और मल्टी न्यूक्लिएटेड है, ये वर्ड याद कर लें। अच्छा, जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो ये जूस्पोर जो कि मोटाइल था, या कभी-कभी एप्लानोस्पोर भी बना लेता है जो कि नॉन मोटाइल है, जो कि what, non motile है। और ये जो स्पोर्स हैं ये बॉडी के अंदर बनते हैं। एंडोजीनियस का मतलब बॉडी के अंदर बनना, और बनते किसके अंदर है, spore forming body is known as sporangium, please note कर लेंगे, spore forming body is known as sporangium. अच्छा, दूसरी बात, zygospore is formed by fusion of two gametes and these gametes are similar in morphology. तो याद रखेंगे जाइगोस्पोर बना, how zygospore are formed, तो ये वर्ड लिखेंगे। इनके गैमीट्स आपस में सेम सेम होते हैं, मतलब आइसोगैमी, और अलग अलग हैं तो एनाइसोगैमी या ऊगैमस। भाई दो गैमीट्स आपस में फ्यूज होते हैं ना, जैसे स्पर्म अलग है, ओवम का शेप अलग है, तो हमारे जो गैमीट्स हैं वो कैसे होंगे, हेट्रोगैमीट। अगर दोनों सेम होते तो आइसोगैमीट, वही तो बोला है यहाँ। अब इसका एग्जाम्पल याद कर लो, म्यूकर, राइजोपस, ब्रेड मोल्ड बोलते हैं, Albugo, parasitic fungi on mustard, note कर लेंगे एल्ब्यूगो। एग्जाम्पल स्टेप्स पर याद रखने, ठीक है। ये एग्जाम्पल देख रहे हो, columella is a specialised structure of sporangium moss. तो राइजोपस आपके NCERT में नहीं है, थोड़ा पुराना क्वेश्चन है, बट आप इसमें राइजोपस में लिख सकते हैं पॉइंट डालकर। राइजोपस में गए, है ना, और they will form columella.
कॉलुमेला स्टेज में क्या होता है पता है? स्पेलिंग देख लेंगे। ये सारे आपस में ग्रुप बना लेते हैं एक फूल की तरह, ऐसा सा स्ट्रक्चर, कॉलुमेला स्टेज बोलते हैं उसको। अभी अपना सिलेबस नहीं है। अच्छा, एस्कोमाइसिटीज की बात करें बच्चों तो ये क्या है? अगर बात करें तो एस्को सैक फंजाई बोलते हैं। ये मल्टी सेलुलर होते हैं और कभी-कभी एक एक्सेप्शन वाइज बात करें तो ईस्ट की भी बात करते हैं, जिसको आप साइंटिफिक नेम में सैक्रोमाइसीज भी बोलते हैं। क्या वर्ड यूज कर रहे हैं बच्चों? सैक्रोमाइसीज। एक और अच्छी बात बताऊं अगर, एक और अच्छी बात, इसमें अलग-अलग वर्ड हैं, सेप्रोफाइट्स भी हो सकते हैं, डिकम्पोजर्स भी हो सकते हैं, पैरासिटिक भी हो सकते हैं, और कॉप्रोफेगस जो फीकल मटेरियल के ऊपर ग्रो करते हैं उनको क्या बोलते हैं? कॉप्रोफेगस। माइसीलियम ब्रांच्ड हैं और सेप्टेट है, प्लीज नोट कर लेंगे। बहुत सी ब्रांचेस आपस में जुड़ी हैं और सेप्टा हैं, मतलब कभी भी ये मल्टी न्यूक्लिएटेड नहीं होंगे, सीनोसिटिक नहीं होंगे। अच्छा, जैसे उसके अंदर अलग-अलग थे, इसमें सिर्फ एसेक्सुअल में कौन है? कोनिडिया, जो कि बॉडी के बाहर बनता है, ये बात सबको पता है। और कोनिडिया बनाने के लिए, जैसे वहां स्पोरेंजियोस्पोर था, एस्कोमाइसिटीज में कोनिडियोस्पोर है ना, कोनिडियोफोर की बात, बात समझ पा रहे हैं। इसके सेक्सुअल स्पोर को, जैसे मैंने बताया ना एसेक्सुअल स्पोर, जू स्पोर और ये वो, सेक्सुअल स्पोर में बेसिडियोस्पोर, एस्कोस्पोर, इसका नाम ही है क्या? एस्कोस्पोर, तभी तो एस्कोमाइसिटीज हुआ है ना, बात समझ पा रहे हैं। और एस्कोस्पोर है ना, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर पर डेवलप करते हैं, उनको बोलते हैं एस्काई या एस्कस, तभी उसका नाम क्या है? एस्कोमाइसिटीज। छोटी सी बात याद। अच्छा, इस बात को समझें, ये जो एस्काई हैं इनके ग्रुप को क्या बोलते हैं, इनकी फ्रूटिंग बॉडीज को क्या बोलते हैं? एस्कोकार्प। ठीक, और एग्जाम्पल याद करना, बस ये जो दो चार पॉइंट्स लिखे बस ये, एस्परजिलस, क्लेविसेप्स, न्यूरोस्पोरा, न्यूरोस्पोरा क्रासा। और याद रखेंगे ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है कि जेनेटिक्स में यूज किया जाने वाला फंगस बहुत ज्यादा जो यूज होता है उसका नाम क्या है? न्यूरोस्पोरा क्रासा, है ना। मॉर्गन ऑफ प्लांट किंगडम ऐसा कुछ बोलते हैं इसको, वो जो है ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम। साथ साथ में कुछ ऐसे भी एस्कोमाइसिटीज होते हैं जिनको हम खा सकते हैं, मॉरल्स एंड ट्रफल्स, एडिबल होते हैं और काफ़ी ज़्यादा, अम, अच्छे टेस्ट के होते हैं, तो लोग इसको खाते भी हैं। तो न्यूरोस्पोरा आपको याद रखना है एक, क्लेविसेप्स, परप्यूरिया, एस्परजिलस, ये दोनों, और पेंसिलियम, सैक्रोमा, ये, अ, ईस्ट, और साथ में मॉरल्स, ट्रफल्स, ये कुछ नाम हैं जो एग्जाम्पल में याद रखने हैं।
क्वेश्चन पूछा कौन सी बातें इसमें से गलत है, neet 2019 में आई थी। ईस्ट है फिलामेंटस स्ट्रक्चर, नहीं, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर है, अभी बात हो गई थी। रेयरली यूनिसेलुलर भी है, है ना, ईस्ट एग्जाम। फिर 2009 का क्वेश्चन आ गया, यहां पर लिख सकते हैं not a prokaryote of course, है ना, है ना, सॉरी 18 में था ना, है ना। ये बातें आपको समझ में आ गई। मॉरल्स एंड ट्रफल्स, कौन सी बातें यहां पर रॉन्ग है, 2015 का क्वेश्चन। देख रहे हो पॉसिबिलिटीज, एक ही पैराग्राफ से कितनी चीजें आ जाती हैं कई बार। ये कुछ एग्जांपल्स। बात करते हैं बैसिडियोमाइसिटीज की। कंसेप्ट को समझें, बेसिक कंसेप्ट को समझें। इसके अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं। मशरूम, ब्रैकेट फंजाई, इसको आप पफ बॉल के फॉर्म में याद करेंगे। सॉइल, लकड़ियों पर लॉग, ट्री स्टंप्स, इन सब पर ग्रो करते हैं। एंड they will cause, अगर डिजीज की बात करें तो rust and smut, they will cause rust and what, smut, ये दोनों याद रखें। The mycelium is branched and septate. The mycelium is what? Branched. ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं, which of the following is branched and septate, तो एस्कोमाइसिटीज और बैसिडियोमाइसिटीज एंड ड्यूटेरो आल्सो, तीनों हैं। अच्छा, मोस्ट कॉमन वेजिटेटिव मेथड कौन सा है? Asexual spores not found, asexual spores not found. Points की बात कर रहे हैं। Sex organ absent but plasmogamy हो जाते हैं आपस में, दो वेजिटेटिव और वापस में फ्यूज हो जाते हैं, है ना। और डाइकैरियोटिक स्टेज यहां पर बनता है, मतलब एस्को और बेसिडियो में हमेशा डाइकैरियोटिक स्टेज बनता है। एग्जाम्पल देखेंगे, पफ बॉल किसमें है? बेसिडियोमाइसिटीज। 2007 का क्वेश्चन लिख सकते हैं, है ना। फाइनली, फाइनली आपको पता है कि ये कहां पर बेसिडियम ग्रो करते हैं, ठीक है, बेसिडियोस्पोर में। ऐसी छोटी-छोटी चीजों को याद रखना। और इनके फ्रूटिंग बॉडीज को क्या, जैसे एस्कोस्पोर कहां, किस फ्रूटिंग बॉडीज में ग्रो करता था, एस्कोकार्प, वैसे ही यहां पर बेसिडियोकार्प। कॉमन चीजें हैं, कंसेप्ट क्लियर हो गया, नोट्स सीधे बन गए तो बात बन जाएगी। जरा सी भी दिक्कत हो कमेंट में बताना, आई एम प्रॉमिसिंग यू मैं उसको स्पेशल क्लास में सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है।
कुछ एग्जाम्पल्स में अगारिकस मशरूम जिसे बोलते हो, स्टिलागो स्मट, पक्सीनिया, रस्ट, याद रखेंगे। तो लूज स्मट ऑफ दिस, है ना, इसमें याद रखेंगे लूज स्मट, समझ पा रहे हैं? छोटी छोटी चीजें हैं आपको याद रखनी। एमनीटा, जो ये भी इसी में आते हैं। एमनीटा ये जो एक फंगस होता है उसको इसी मशरूम की तरह होता है, लेकिन बहुत पॉइजनस और आ, नींद लाने वाला, उसको बोलते हैं हेलुसिनोजन, एमनीटा। पक्सीनिया समझ गए, 2000 में क्वेश्चन आया था। पक्सीनिया अगेन दो नाइनटीन नाइंटी फाइव में क्वेश्चन आया था। तो ये कुछ क्वेश्चन हैं जो आपसे, अगारिकस कहाँ का क्वेश्चन है, देखो अगारिकस यहाँ लिख ही लेते हैं ना, 2018 में आया था ये लाइन, मशरूम की बात कर। तुम भी मार्क कर लो जहां तुमको लगे कि हाँ एक्स्ट्रा है तो उसको साइड में लिख लो जो जगह होती है। चलो पक्सीनिया 2010 में आया था, ये अगारिकस का डायग्राम है। ड्यूटेरोमाइसिटीज काफी इंटरेस्टिंग है बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनना। इसको इंपरफेक्ट फंगस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंपरफेक्ट फंगस। ऐसा क्यों है, सुनना ध्यान से। इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पता, नोन नहीं है, और सारे फीचर्स कौन से बेसिडियो और एस्कोमाइसिटीज वाले हैं, बट बस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं, इसलिए इसको बिल्कुल इंपरफेक्ट फंगस बोला है ना। Only vegetative and this is known, that's why it is called as imperfect fungi. Question पूछा जाता है अगर सेक्सुअल फॉर्म डिस्कवर हो जाता है तो इसको कहाँ रखेंगे, तो इसको हायर फंजाई में रखेंगे ना। इसको कहाँ रखेंगे बच्चों? हायर फंजाई में रखेंगे। छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी होंगी। एक तो बात ये की, दूसरी चीज, दूसरी चीज यहां पर कुछ बेसिक चीजें समझेंगे। देख रहे हो ना, imperfect fungi and decomposer helps in mineral cycle belongs to imperfect fungi हमेशा ड्यूटेरोमाइसिटीज 2015 का क्वेश्चन। वंस परफेक्ट मतलब जैसे ही, why it is called as imperfect fungi, what is the meaning of perfect in terms of fungus? Perfect fungus means which can undergo sexual stage, they have sexual stage of reproduction at least, है ना। और जिस दिन भी ये डिस्कवर हो गया, often move to ascomycetes and basidiomycetes, जिस दिन जिस दिन डिस्कवर कर दिया इसको हायर फंजाई में डाल दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इनके अंदर एसेक्सुअल स्पोर्स होते हैं, उसको क्या बोलते हैं? कोनिडियोस्पोर, ठीक है, बात समझ पाएंगे। And the best thing is, ये देखो NCERT की लाइन हो गई, decomposer of litter and helps in mineral cycling. और यही क्वेश्चन तो आया था भाई साहब, है ना, यही क्वेश्चन तो आया था, सीधी सी बात करें तो कहां पर 2015 में।
Some examples are, ये तीन एग्जाम्पल्स याद कर लो, वन टू एंड थ्री। कोई दिक्कत? ऐसे क्वेश्चंस आपसे डायरेक्ट पूछ लेते हैं। अल्टरनेरिया सोलानी की बात करें, कब की बात करें? दो हज़ार पंद्रह कैंसिल, आपको लिख लेना है बस। अब आखिरी के कुछ बातें प्लांट और एनिमल और वो लाइकेंस, वायरॉइड, प्रायॉन्स, इनकी बातें करेंगे, आसानी से हो जाएंगे, बस थोड़ा सा टाइम और लगेगा। मुझे लगता है हम दो घंटे में पूरा कर लेंगे इसको, एक घंटे चालीस मिनट इकतालीस मिनट हो गए ना शायद। अच्छा समझो, घंटे नहीं काउंट करें, हमें तो कंटेंट काउंट करना है भाई। देखो प्लांट के बारे में तुमको सब पता है, क्लोरोफिल होता है प्लांट कहते हैं, है ना। कुछ कुछ इंसेक्टिवोरस प्लांट है, इस पर ये स्पेशल पॉइंट है, बाकी तो मैं तुमको पढ़ाऊंगा। इंसेक्टिवोरस प्लांट के एग्जाम्पल पूछ लिए गए हैं प्रीवियस ईयर में, ब्लैडर वॉट है ना, कस्क्यूटा, वीनस फ्लाई ट्रैप, तो ये इंसेक्टिवोरस हैं ये दोनों। और कस्क्यूटा क्या है? एक पैरासाइटिक प्लांट है। दो तरह के होते हैं, एक insectivorous plant but self dependent, एक होते हैं क्या पैरासिटिक, दूसरों पर डिपेंडेंट, है ना। ये दोनों वर्ड याद रखेंगे, बाकी चीजें तो आप एक्स्ट्रा पढ़ेंगे इसमें, जिम्नोस्पर्म वगैरह की बात करें। एक अच्छी बात ये लाइफ साइकिल भी हम पढ़ेंगे इसमें, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की बात कर रहे हैं कि एक बार वो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल और एक, एक बार डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में सर्कल कर रहा है, ठीक। एनिमलिया भी बात करें तो, है ना, एनिमलिया में सेल वॉल होता नहीं भाई साहब, एक रिजर्व फूड मटेरियल, ग्लाइकोजन और फैट दोनों हैं, सिर्फ ग्लाइकोजन मत डालो, है ना। होलोजोइक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन है, होलोजोइक मतलब चबाना, इंगल्फ करना, एक एंड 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 मुझे नहीं लगता और कुछ इंपॉर्टेंट है, बट हाँ न्यूरोमोटर मैकेनिज्म के थ्रू चीज़ें क्या होती हैं, सेंसरी और न्यूरोमोटर मैकेनिज्म इसके अंदर काफ़ी इलेबोरेटेड होते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कॉपुलेशन होता है, सब बेसिक चीज़ें हैं, आपको पता होनी चाहिए। You bacteria की बात आ गई यहाँ पर, है ना। एक लास्ट के कुछ पॉइंट्स हैं, ये ज़रूर स्पेशली मैं बताऊंगा क्योंकि इनके क्वेश्चंस बन जाते हैं बच्चों, बस पाँच मिनट और। In five kingdom classification Whittaker where is no mention of lichen, some acellular organism. इन्होंने ना फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या कमियां थी, लाइकेंस को नहीं डिफाइन किया, वायरस, वायरॉइड और प्रियॉन्स को डिफाइन नहीं किया, ये लिमिटेशंस है, है ना। बात समझ पा रहे हैं भाई? कोल्ड, कॉमन कोल्ड है, वायरस से हो जा रहा है हमें, तो अब इस क्लासिफिकेशन में नहीं डाला क्यों? क्योंकि ना ही, है ना, ट्रूली लिविंग तो है ही नहीं ना, तो ट्रूली लिविंग है नहीं तो हम कैसे इसको करेंगे? बात समझ पा रहे हैं? ये स्ट्रक्चर देख रहे हो, टोबैको मोज़ेक वायरस। अब इनसे क्वेश्चन कैसे आएगा दोबारा बता दे रहा हूं।
पहला तो लेबलिंग का क्वेश्चन आएगा, क्या पूछा जाएगा ध्यान से सुनो। इसमें टोबैको मोज़ेक वायरस में जेनेटिक मटेरियल क्या है याद रखेंगे। इसकी कवरिंग को क्या बोलते हैं, कैप्सिड। तीसरा ये बोल दिया ए क्या है, ये क्या है, ये बी क्या है, ये सी क्या है, ये डी क्या है। और बाद में कहोगे सर ये कहाँ लिखा है, रट डालो। कई बार एक प्रॉब्लम और होती, ध्यान से सुनना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। होता क्या है कि एग्जाम का जो प्रिंट मटेरियल होता है, जो बुकलेट होती है, वो कई बार बहुत गंदी प्रिंट होती है, तो तुमको दिखता ही नहीं यार क्या लिखा है, हेड कहाँ है, कॉलर कहाँ है। तुम कई बार देखकर आंसर निकालते हो। क्यों ना NCERT एज it is रट लो जैसा NCERT में दिया है, ताकि जब तुम, अच्छा ये तो यहीं के लिए बात हो रही है ना, तो कंफ्यूजन नहीं होगी ना, फिर तुमको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होगी। बात समझ पा रहे हो? तो देखो टोबैको मोज़ेक वायरस में आरएनए देखो, ये, ये <laughs> डायग्राम से क्वेश्चन है भाई साहब, ये डायग्राम से क्वेश्चन समझ पा रहे हो? डायग्राम से क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो ऐसे ही पूछा जाएगा। देखो 2014 का क्वेश्चन, फील आई कि नहीं आई? डायरेक्ट डायरेक्ट डायग्राम से क्वेश्चन, और क्या चाहिए? देखो डायग्राम से क्वेश्चन ए बी सी डी 2010 का क्वेश्चन, ये लो, मैंने बोला नहीं इधर 2010 में आ गया। तो इन दोनों डायग्राम को भी एक एक बार लपेट लिया है एग्जामिनर्स ने। अब भी गलत करोगे तो भाई यात्री अपने सामान की खुद जिम्मेदार, मैं नहीं जानता, कर लेना ना, कर लेना। ये देख रहे हो टोबैको मोज़ेक वायरस में कैसा आरएनए, लो भाई इसी में लपेट दिया, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। नॉलेज को नोट कर लो, कब की बात पूछी है, 1994 में, तब अपना ये सिलेबस नहीं था, फिर भी 1994। अच्छा लास्ट में कुछ बातें समझो, बस ये दो पॉइंट्स और हैं, दो पेज और है ना। अब इस बात को समझेंगे, इस बात को समझेंगे। वायरस का मतलब होता है वेनम, वेनम मतलब होता है पॉइजनस फ्लूइड, और ये पहली बार टर्म देने वाले कौन थे? डीजे इवानोस्की, 1989, 1892, है ना। और इन इसकी वजह से मोज़ेक डिजीज टोबैको में हुई थी। और एक चीज और भी समझना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा है, बहुत ही ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से समझेंगे, important. These were found to be smaller than bacteria. क्यों? Because they can pass through the bacteria proof filters. ये अपने आप में एक एमसीक्यू है बच्चे, ये अपने आप में बहुत ही बेहतरीन एमसीक्यूज हैं, याद रखें। बाद में बेजर्निक एक साइंटिस्ट आते हैं 1898 में, कब, कितनी दिन बाद? 6 साल बाद एक साइंटिस्ट आते हैं। उन्होंने टोबैको प्लांट से वायरस को प्रॉपर एक्सट्रैक्ट किया और एक हेल्दी प्लांट में इन्फेक्ट कर दिया और उस, उसमें भी इन्फेक्शन हो गया। तो इन्होंने इसके लिए वर्ड क्या यूज किया? कंटाजियम वाइवम फ्लूडियम, इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड पहली बार बोला कि भाई ये एक ऐसा फ्लूइड है जो लिविंग है और इन्फेक्शियस है। कंटाजियम वाइवम फ्लूडियम, ये सेंटेंस किसने दिया? ऐसा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाएगा। अब डब्ल्यू एम स्टैनले ने फाइनली वायरस को निकाला कुछ सालों बाद, और लगभग 35 और 2 37 सालों बाद उसको निकाल कर क्रिस्टलाइज किया, है ना, और उस क्रिस्टल्स के अंदर स्पेशली प्रोटीन्स थे। क्रिस्टलाइज का मतलब आइसोलेट करना अपने आप में बहुत बड़ी चीज है। कई ऐसे हार्मोन्स हैं जो साइंटिस्ट लोग बता गए कि जी होते हैं, लेकिन कहाँ होते हैं आज तक किसी को पता नहीं। जैसे फ्लोरिजन हार्मोन बोलते हैं, फ्लावरिंग होने के लिए वो हार्मोन प्लांट में निकलता है, ऐसा बहुत से साइंटिस्ट बता गए, लेकिन वो हैं कहाँ आज तक कोई आइसोलेट नहीं कर पाया। अगर आइसोलेट होती है तो उसकी फिजिकल प्रूफ कंफर्म हो जाती कि वो है। पहली बार कौन? स्टैनले आते हैं, क्रिस्टलाइज करके निकाल कर दिखा देते हैं यही वायरस अब किसी में डालोगे वो इन्फेक्शन कॉज करेगा, और ऐसा हुआ। इनर्ट है, है ना। अच्छा याद रखें, वायरसेस are virus जो है क्या ऑब्लिगेट पैरासाइट, ये अपने आप में बहुत हिट पैराग्राफ है, बहुत क्वेश्चन आने वाले हैं। दूसरा, वायरस के अंदर कुछ जेनेटिक मटेरियल होते हैं प्रोटीन के अलावा भी, अब वो आरएनए भी हो सकते हैं, डीएनए भी हो सकते हैं, लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकते, दोनों एक साथ नहीं हो सकते। No virus contain both RNA and DNA, याद कर लो, नो वायरस कंटेन बोथ। तो ये स्टेटमेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन में आ जाता है, which of the following statement is correct, और उसमें ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, ऐसे सिंपल से क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। अब वायरस इज न्यूक्लियोप्रोटीन, याद रख लो, न्यूक्लियोप्रोटीन मतलब आरएनए डीएनए प्लस साथ में प्रोटीन, प्रोटीन या प्रोटीन आरएनए या प्रोटीन डीएनए, बस ठीक। इन्फेक्शियस है, चीजों को याद रखेंगे। अच्छा अब इस बात को समझो, प्लांट के जितने भी वायरस होते हैं वो हमेशा एस एस आर एन ए होते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। एनिमल को जितने भी इन्फेक्ट करते हैं आरएनए वो हमेशा सिंगल या डबल दोनों हो सकते हैं, और कभी-कभी तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए भी हो सकते हैं। बट इससे ये समझ में आता है कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या तुमको फील नहीं आती क्वेश्चन को देखकर कि हाँ यार ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जितने भी प्लांट के इन्फेक्शन करते हैं वो प्लांट, वो आरएनए है, वो वायरस हमेशा, ठीक। एक ऐसा वायरस है जो बैक्टीरिया को खा जाता है, उसका नाम क्या है? बैक्टीरियोफाज, और उसमें डबल स्टैंडर्ड डीएनए। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये देख रहे हो, इन्फेक्शियस है ना, प्रोटीन कोट।
कौन सी बातें इनकरेक्ट है? तो वायरस में जो इन्फेक्शियस चीज होती है वो कौन होती है? तो वो प्रोटीन कोट होती है, नहीं ना, उसके अंदर का जेनेटिक मटेरियल होता है। वायरस क्या है? DNA enclosed in a protein coat, ऐसे बोल सकते हैं। Tailed bacteriophage motile on the surface of bacteria, ये सब पढ़ा रखा है। तो इनके बाहर की जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं बेटा कैप्सिड। क्या वर्ड यूज किया? कैप्सिड। और जो कैप्सिड बनी है वो छोटे छोटे सब यूनिट से बनी है, उसको बोलते हैं कैप्सोमियर। ये देखो, ये कैप्सिड, इसके बाहर की कवरिंग, ये जो आरएनए है इसके बाहर की प्रोटीन की कवरिंग है उसको बोलते हैं कैप्सिड। इसी को तो क्रिस्टलाइज किया था उन्होंने, ठीक है। इसका मेन काम क्या है? Protection of nucleic acid. कल को फंक्शन पूछ देंगे, फंक्शन ऑफ कैप्सोमियर या कैप्सिड, तो क्या लिखोगे? Covering and protection of nucleic acid. किस शेप में हमेशा अरेंज्ड होता है? तो आइदर हेलिकल और पॉलीहेड्रल। अब मत कहना कि NCERT में लिखा नहीं है, क्वेश्चन क्या आएगा देखो, polyhedral type of capsid found in, ये लिखा तो नहीं है ना, लेकिन डायग्राम में दे रखा है, वहां हिंट दे रखा है, तो बोलोगे bacteriophage this is polyhedral shape. क्या? पॉलीहेड्रल शेप। दोबारा स्पाइरल है ना, spiral shape capsomere found in tobacco mosaic virus. बाद में मत कहना यहां पर मैंने बताया नहीं था सर, ये तो आउट ऑफ सिलेबस आ गया। समझ पा रहे हो? समझ पा रहे हो? पॉलीहेड्रल या फिर हेलिकल। हेलिकल किस में मिला? टीएमवी में। इसमें किस किस में? बैक्टीरियोफाज में। नोट कर लो, बैक्टीरियोफाज में। बहुत सिंपल आसान। वायरस कौन सी डिजीज कॉज करते हैं? रट लेना, एड्स को इंक्लूड करके, है ना। प्लांट में वायरस कौन कौन से डिजीज कॉज करते हैं? जैसे नहीं वहां पर सिट्रस कैंकर बैक्टीरिया में पढ़ा था, अजीब अजीब से नाम थे, इसको जरूर याद कर लो। प्लांट में, ह्यूमन वाले तो याद रहते हैं तुमको, प्लांट वाले भूल जाते हो। Leaf rolling, leaf curling, yellowing and vein clearing, dwarfing and stunted growth, they all are the disease of plant. Feel आ रही थोड़ी थोड़ी? Wrong for the virus, they are all of them have helical, नहीं नहीं पॉलीहेड्रल भी होते हैं। 2012 का क्वेश्चन था। एक है वायरस, वो वायरॉइड, एक साइंटिस्ट है टीओ डाइनर, इन्होंने क्या किया, it is smaller than virus. कहां से पहली बार पता लगाया? पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज से पता लगाया कि इस प्रोटीन्स ये वायरस से भी छोटा है क्योंकि उसके बाहर कैप्सोमियर नहीं है, सिर्फ न्यूक्लिक एसिड है जो उसका जेनेटिक मटेरियल, वो पता लगाया। तो these are what free viruses, they lack protein coat, है ना, found in virus hence name as viroid, है ना, और they have low molecular weight. ये अपने आप में क्वेश्चन है, किसका ज्यादा, कौन ज्यादा छोटा है? तो सबसे बड़ा बैक्टीरिया, उससे छोटा वायरस, उससे छोटा वायरॉइड। क्वेश्चन देख रहे हो, वायरॉइड के बारे में कौन सी बातें सही हैं?
फ्री आरएनए है ना, तो 2020 का क्वेश्चन है। अब इससे ज़्यादा लेटेस्ट पढ़ाई क्या होगी भाई साहब, इससे ज़्यादा लेटेस्ट पढ़ाई क्या होगी कि 2020 का क्वेश्चन करा रहा हूँ, है ना। Viroid differ from virus, RNA molecule without protein coat, वही सेम चीज़, फ्री आरएनए, है ना। आपका क्वेश्चन हो गया, 2017 में आया था, वही सेम क्वेश्चन घुमाकर, है ना। कौन सी बातें रॉन्ग हैं? हाई मॉलिकुलर वेट 2016 का क्वेश्चन है, हाईलाइट किया तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कंफर्म है। जो मैंने हाईलाइट कर दिया वो क्वेश्चन या तो आएगा कंफर्म। चीज़ों को समझेंगे, एक ही तीन चार लाइनों से चार क्वेश्चन तो चिपका दिया, और दिखाता हूँ। वायरॉइड, अच्छा किसने, कौन सी बातें गलत है ना, हाँ रॉन्ग, तो यहाँ से पता चल गया किसने, टीओ डाइनर ने। 2015 था, कब था, हाँ 15 था, नाम याद कर लेना। अगली बात, प्री इन्फेक्शियस वायरस, बिल्कुल ठीक है ना, 2009 में भी पूछा था इनके बारे में, क्या बात है, बहुत फेमस आदमी। क्या मेरी बातें समझ पा रहे हो? मजा आ रहा है, चीजें कल प्लांट करेंगे, है ना, कल प्लांट किंगडम करेंगे शाम को। एक और प्रियॉन्स, बस ये आखिरी है ना, ये आखिरी यहां तक, हाँ दो पेज। प्रियॉन्स क्या होते हैं? कुछ ऐसे प्रोटीन फोल्डेड है ना, these are the abnormally folded protein. अब मैंने हाईलाइट कर दिया तो कंफर्म आएगा, ऐसा नहीं कि मैंने क्वेश्चन देखा इसलिए मुझे पता है, फील आती है कि हाँ ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा सीख जाओ तो मजा आ जाएगा, है ना। Similar in size of viruses, please याद करें which are the following, increasing decreasing order की बात करें तो सबसे बड़ा बैक्टीरिया, फिर वायरस एंड ऑब्लिक प्रियॉन्स, और सबसे छोटा वायरॉइड, याद रखेंगे। Which of the following is the smallest one, तो आंसर will be viroid, याद रखेंगे। Agents are called as prions, है ना, और इसकी वजह से कुछ डिजीज होती है जैसे बीएससी डिजीज, इसको बोलते हैं मैड काउ डिजीज ह्यूमंस में, है ना, ठीक है। ये जो ह्यूमंस में है ना, देखो पूरा नाम क्या हो गया, बोवाइन मतलब गाय भैंसें होती हैं, तो bovine spongiform encephalopathy, BSE disease, mad cow disease cattles में, और ह्यूमन में, है ना, ये C R Jacob C J disease बोलते हैं, याद रखेंगे। तो prions is the somewhat similar to the viruses, right. Lichens मैंने आपको बता ही दिया, है ना। एल्गल, अच्छा ये आपको पता चल जाएगा ना, हाँ 2019 का क्वेश्चन है भाई साहब, ओके 2019 यहाँ पर नोट कर लो। बाकी लाइंस भी डायरेक्ट पूछ ली जाएंगी और तुम परेशान हो जाओगे, ठीक है। अच्छा, इसके एल्गल पार्टनर का नाम ये है, फंगल पार्टनर का नाम माइकोबायोंट है। अच्छी बात ये है बच्चों, ध्यान से सुनना, किसका काम क्या होता है।
Provide shelter, fungus का काम क्या है? शेल्टर, मिनरल को एब्जॉर्ब करना, वाटर को एब्जॉर्ब करना, है ना। और एल्गी का काम क्या है? फूड बनाना। हाँ, यहां से वो क्वेश्चन आया था जो उधर रह गया था। ये कभी भी पॉल्यूटेड एरिया में ग्रो नहीं करते, तो आपको लाइकेंस खत्म हो गए ना, इसका मतलब वो एरिया पॉल्यूटेड है। लाइकेंस ग्रो कर रहे हैं मतलब वो एरिया ज़्यादा अच्छा है। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो समरी के फॉर्म में आपको यहाँ मिल जाएंगी। एक रीडिंग लगाओ और काम तुम्हारा डन, है ना। एक रीडिंग लगाओ और काम तुम्हारा डन। कैसा था चैप्टर प्रीवियस ईयर करके कैसा फील हो रहा है? मजा आ रहा है? पैरेलल में पढ़ते जाओ। लिविंग वर्ल्ड करा दिया, आज Biological Classification करा दिया। And the best thing is सिर्फ दो घंटों में, सिर्फ दो घंटों में। लिविंग वर्ल्ड से तो छोटा चैप्टर है यार ये तो, क्योंकि हमने प्रिसाइज बातें की, प्योर प्रिसाइज बातें की, सिस्टमैटिक की, इनको करते जाओ। अच्छा सुनो, रोजाना रात में दस बजे मेरी स्पेशल क्लास होती है, सुबह आठ बजे। आना है जरूर, आना है जरूर। क्यों आना है? क्योंकि जो मेहनत होती है उसका कोई सब्सटीट्यूट तो होता नहीं है। मेहनत होती है, इसका कोई भी सब्सटीट्यूट बच्चों नहीं होता है। ये तुम्हारी हार्डवर्क है जो तुमको मेडिकल कॉलेज में लेकर जाएगी, कोई दूसरा नहीं आएगा जो तुम्हारे लिए अवेलेबल होगा कि जी मैं चलो तुम्हारी जगह पढ़ देता हूँ। ये बड़ी हेल्प है कि एक टीचर तुम्हारे लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का बंडल उठाता है, NCERT की बुक उठाता है, क्वेश्चन देखता है, मार्क करता है, क्वेश्चन देखता है, मार्क करता है, फिर उनका एक कट बनाता है। समझ पा रहे हो? और ये सब काम डिजिटल हो रहा है ना, ऐसा तो नहीं पेन कॉपी वगैरह तो हम लोग यूज़ भी नहीं करते, मेरे पास डिजिटल हैं चीज़ें। और फिर इसको कट किया, कट करके उस स्लाइड को लेकर आया, फिर उस स्लाइड को समझाया, और ऐसा रोज चल रहा है तुम्हारे neet के एग्जाम तक। तो बच्चा आपके लिए हर टीचर इतना लगा हुआ है, तुमको भी तो पढ़ना बनता है कि नहीं बनता है? तो बस मेहनत से पढ़ लो यार, मेहनत से पढ़ो, जहां दिक्कत है मुझे बताओ। मोस्ट अवेलेबल टीचर हूं मैं। क्यों? कोई भी ज़रूरत हो, कोई भी दिक्कत हो, तुम्हारी सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट है, I understand. क्या करें, क्या ना करें, कब कैसे करें, कितनी मेहनत करें, कहाँ से शुरू करें, सिर्फ इसको देखना शुरू कर दो, इसको हाईलाइट करके नोट्स बनाना शुरू कर दो, इस पूरे चैप्टर को तीन चार पाँच पेज में निपटा दो नोट्स के फॉर्म में। सब कुछ लिखने बैठोगे तो कुछ नहीं होगा। हर लाइन समझा दी, हर पॉइंट समझा दिया। ये तुम्हारी ड्यूटी है अब कि मेहनत से काम करो, शुरुआत करो और ख़त्म कर दो। कल प्लांट किंगडम ऐसे ही ख़त्म करने वाले हैं, ठीक है ना। तो हार्डवर्क का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है बच्चों। हार्डवर्क चुटकियों में कर सकते हो अगर मेहनती हो बच्चे। मेहनती बच्चे हो तो सब कुछ हो जाएगा, मेहनती नहीं हो तो कुछ नहीं मिलता, है ना। तो बस लगे रहो, पॉजिटिविटी बना के रहो। हाँ, तुमको लगता है कि Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है, लेकिन लेना नहीं चाहते हो, ले नहीं पा रहे हो, कोई भी रीजन हो सकता है, फिर भी तुमको Unacademy का कॉम्बैट टेस्ट जरूर देना है। पता है क्यों? ये फ्री टेस्ट है पहली बात। इसमें कोड लगाओगे कोड तो अब भूलोगे नहीं ना, एटी सर कोड, और कोड लगाते ही अगर टॉप थ्री में आ गए तो तुमको फ्री में अनअकैडमी में प्लस में पढ़ने का मौका मिल रहा है, और क्या चाहिए। हर संडे सुबह ग्यारह बजे चुपचाप चले आना, हर संडे सुबह ग्यारह बजे चुपचाप चले आना, है ना। बातें याद रखेंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं। मुझे अनअकैडमी पर कैसे फॉलो करोगे, एटी सर के नाम से फॉलो कर लोगे, ठीक, ये भी याद रखना है। साथ साथ में ये मेरा प्लस कोड है, अगेन एटी सर। सिर्फ इस दस परसेंट के डिस्काउंट को मत देखो, इसके पीछे मिलने वाले जो सपोर्ट सिस्टम, राइट, तो पॉसिबिलिटीज को समझें, है ना। और इस सपोर्ट सिस्टम से जो फायदा तुमको मिलने वाला ना इस लास्ट मोमेंट उसमें अलग ही मजा आने। बस मेहनत पे लगे रहो, हार्डवर्क करते रहो और छा जाओ, ठीक है ना। मिलते हैं कल वाले लेक्चर में, रोजाना शाम को सेवन थर्टी। गुड नाइट बच्चों, बाय बाय। बाय।